जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। आइए हम बात करेंगे आज Khortha के Practice Set नंबर 28वां में। ये आपका Practice Set नंबर 28 होने वाला है। इससे पहले हम लोग 27 सेट जो वो full length Practice Set cover कर चुके हैं। आपको जान करके आश्चर्य होगा कि हमने 27 सेट जो वो फुल लेंथ Practice Set जो वो इस चैनल पे अवेलेबल है आपका। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं आसानी से। उसके अलावे लगभग अगर बात किया जाए तो यहाँ पे आपको कम से कम 35 फुल लेंथ सेट Practice आपको मिल जाएगा। दरोगा के चाहे वो एग्जाम के प्रश्न हो या तो अन्य जो भी परीक्षाओं के प्रश्न हैं, वहाँ से लगभग आपको जो वो 15 सेट वहाँ पे मिल जाएगा और लगभग 30 सेट जो वो JSSC CGL का सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको लगभग सेट मिलेगा। तो ये 28वां सेट होने वाला है, तो जल्द ही आपका ये कंप्लीट हो जाएगा और एग्जाम होने तक हमारा टारगेट है इस सेट नंबर को 50 तक पहुंचाना। 50 सेट नंबर आपको 50 सेट यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा पूरे एग्जाम होने के पूर्व तक। कुछ दिनों के बाद अभी आप लोग थोड़ा सा धैर्य बनाए रखेंगे, उसके बाद अंत, अंतिम समय में आपको जो वो डेली एक आपको फुल लेंथ Practice Set दिया जाएगा। अभी तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन कुछ दिनों के बाद आपको डेली एक फुल लेंथ Practice Set इसमें करवाया जाएगा, ये आप भरोसा रखिए। तो चलिए एक एक करके बिना किसी देरी के हम 100 प्रश्न को कवर करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे आपके केवल 100 नहीं, यहाँ से आपको लगभग 300 से 400 प्रश्न Khortha के आज हल होने वाले हैं, ये पूरे Practice Set में अंत तक अगर आप बने रहेंगे तो। चलिए शुरू करते हैं, आते हैं पहले सवाल की ओर। आज का पहला सवाल है, देख लेते हैं। पहला सवाल कहता है कि स्वागत कविताएं, स्वागत कविताएं कवि ए के झा केकरा स्वागत करे के बात करल हत। तो जब भी स्वागत कविता तो सबसे पहले सवाल उठता है कि आखिर में यह कविता है किस पुस्तक की। किसी कविता संग्रह हमको चार पढ़ना है, चार कविता संग्रह पढ़ना है, कौन कौन सा? एक तो पढ़ना है आपको आंखिक गीत, आंखिक गीत। दूसरा जो पढ़ना है वो पढ़ना है Khortha काठे पैदे खंडी, Khortha काठे पैदे खंडी। तीसरा जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है एक मौनी फूल, एक मौनी फूल। और चौथा जो पढ़ना है वो आपको पढ़ना है दामोदरे कोराय। ये पद्य रचनाओं के अंतर्गत ही आता है, है ना, दामोदरे कोराय। अब देखिए आंखें गीत किसने लिखा है? श्रीनिवास पांडे जी के द्वारा लिखा गया है। Khortha काठे पैदे खंडी ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है, है ना। एक मौनी फूल ये किसके द्वारा लिखा गया? तो संतोष कुमार महतो जी के द्वारा लिखा गया है। और दामोदरे कोराय शिवनाथ परमाणिक के द्वारा लिखा गया है। आंखी गीत में 71 कविता है और प्लस 11 क्षणिकाएं हैं। Khortha काठे पैदे खंडी इसमें 19 कविता है, एक मौनी फूल में 31 कविता है, जबकि दामोदरे कोराय में 6 सर्ग है, यानी 6 खंडों में ये बटा हुआ है, ये अलग-अलग खंडों में बटा हुआ है। इसके बारे में भी आगे हम चर्चा करेंगे।
तो बता दें कि स्वागत कविता जो वो इसी Khortha काठे पैदे खंडी जो है, जिसमें 19 कविता है, उसी 19 कविता का एक पार्ट ये भी है। बता दें कि स्वागत कविता की रचना जो है वो 1975 ईस्वी में Khortha काठे पैदे खंडी में ए के झा जी के द्वारा किया गया था। Khortha काठे पैदे खंडी इस पुस्तक की रचना कब हुई थी? तो उस कविता संग्रह की रचना जो वो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करेंगे आप, ये हम पुस्तक की बात कर रहे हैं, Khortha काठे पैदे खंडी ये पूरे कविता संग्रह की बात कर रहे हैं। ये पुस्तक की रचना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरासी में पहला प्रकाशन आया और दूसरा प्रकाशन इसका दो हज़ार चौदह में आता है। जबकि इस कविता की रचना कब किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। ठीक है, ए, जैसे कुछ कविता हमने लिख लिया, उसके बाद हमने सोचा कि चलो एक भाई पहले तो कविता उनकी रचना होती तब तो पुस्तक में आता, तो पहले इन लोगों ने, इन्होंने क्या किया, कई सारी कविताओं की रचना की, उसके बाद उसको समाहित करके एक पुस्तक निकाल दिया जिसका नाम रख दिया गया Khortha काठे पैदे खंडी। Khortha काठे पैदे खंडी, इसका भी नाम का भी अर्थ है। Khortha काठे यानी काठ का अर्थ होता है, ए, अगर पहला में आपने मापने का ए, जो है पद्धति है जिसमें से काठ का कई जगह पे आपको तीस पहला का मिलेगा एक काठ और कई जगह पे चालीस पहला का मिलेगा एक काठ। ठीक है, ये, ये क्षेत्र के आधार पर ये अलग-अलग बटा हुआ है, इसमें आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, कहीं आपको चालीस पहला मिलेगा कहीं तीस पहला मिलेगा, तो ये अलग-अलग क्षेत्रों के आधार पर बटाया जाता है। तो मान लेते हैं अगर एक काठ अगर चालीस पहला हुआ तो चालीस पहला का Khortha काठे पैदेक खंडी, यानी उसका पद अगर पूरा Khortha एक काठ है यानी चालीस पहला है तो पद्य रचना जो है वो उसका एक खंड है यानी उसका आधा है। तो मान सकते हैं कि बीस पहला हम बांट देते हैं कि पद्य रचना है और बीस पहला जो है वो बीस जो वो क्या है, गद्य रचना है। तो ये दो भागों में बांट दिया गया है, एक गद्य रचना और एक दूसरा तरफ हो गया पद्य रचना। यानी Khortha अगर एक काठ है तो उसका आधा भाग जो है वो पद्य रचनाओं का योगदान देखने को मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें से कविता के बारे में आपने पढ़ लिया। यहाँ पे इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मानुष समाज के उनराविक नीति रीति नीति के बारे में यहाँ पे स्वागत करे के बात कर लिए। इस कविता में बताया गया कि मनुष्य की बुद्धि ज्ञान का गुणगान इसमें जो वो इस कविता में किया गया है, जिसकी बदौलत मनुष्य भाग्य, भगवान, स्वर्ग, नरक ये सभी नियमों को तोड़ करके अपने भाग्य का निर्माता बना हुआ है। बाहरी भीतरी, नया पुराना, अपना पराया, हर प्रकार का ज्ञान जो वो वंदनीय है और स्वागत के योग्य है। इसी के बारे में यह कविता में जो वो बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, शिवनाथ परमाणिक आपन कविताएं ए, कविता निंगाय केंद्रे कौन चार म के शब्द के राखल हत? तो किस चार म, यहाँ पे म के बारे में यहाँ पे बात किया गया है, तो शिवनाथ परमाणिक जी के द्वारा यहाँ पे बोला गया है माय, माटी, मानुष और मातृभाषा, ये चार म के बारे में इन्होंने जो वो नारा दिया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा माय, माटी, मानुष और मातृभाषा। शिवनाथ परमाणिक जी के जन्म 13 जनवरी 1950 ईस्वी को बैदमारा गांव के बोकारो में इनकर जन्म भेल है। इनकर, इनकर बापे के नाम मुरलीधर पारमानिक और माता के नाम तिनकी देवी है। आगे अगला सवाल है, दलाल कविता केकर लिखल लागे? दलाल कविता केकर लिखल रचना लागे? तो सबसे पहले तो यह एक कविता है, पहला ये पता चल गया। किसके अंतर्गत आता है? तो एक मौनी फूल जो किताब है, एक मौनी फूल उसी की कविता है, एक मौनी फूल उसी की कविता है। इसमें कुल 31 कविता है, 31 कविताओं में दलाल भी एक जो है वो कविता इसी पुस्तक के अंतर्गत आता है। एक मौनी फूल लिखा किसने है? संतोष कुमार महतो ने लिखा है। किसने लिखा है? संतोष कुमार महतो ने लिखा है। इसका आंसर तो सी हो जाएगा। कब ए, कब लिखा गया था ए, इस पुस्तक को? तो एक मौनी फूल की ए, जो प्रकाशन हुआ था वो 1986 में पहला, फिर 1988 में और फिर 2003 में, ये तीन इसका जो प्रकाशन आया है, अलग अलग प्रकाशन, ठीक ना। अब इसका नया प्रकाशन भी आ गया है। संतोष कुमार महतो जी का जन्म की बात करें तो 2 सितंबर 1930 ईस्वी को इनका जन्म हुआ था, ठीक ना। और अगर बात करें इनके निधन के बारे में तो 24 नवंबर 2013 ईस्वी को इनका निधन हो गया था। इनके पिता का नाम तालो महतो, जो कि स्वर्गीय स्वर्गीय तालो महतो, यानी इनका निधन हो चुका है, क्योंकि पता ही कि जब संतोष कुमार महतो जी का निधन हो गया तो उनके पिताजी का भी निधन हो गया है, काफ़ी उम्र उनका हो गया था। तो याद रखेंगे निधन ए, संतोष कुमार महतो जी का भी निधन हो गया है 2013 ईस्वी में, दो ए, 24 नवंबर 2013 को। ये भी डेट आपसे पूछा जा सकता है, ये डेट भी आपको याद रखने। जबकि उनकी माता का नाम संतोष कुमार महतो जी के माता का नाम छुटमनी देवी। हमनिक परिपाटी कविता कौन किताबें आयल है? हमनिक परिपाटी यह एक मौनी फूल की कविता है, एक मौनी फूल की कविता है और जिसको संतोष कुमार महतो ने लिखा है। इसके बारे में हमने पहले चर्चा कर दिया। तितकी राय के ऊपर लिखल जीवनी किताब के लिखल हत, तो तितकी राय के ऊपर जीवनी, अब यहाँ पे सवाल उठता है कि तितकी राय के ऊपर में जीवनी लिखा गया तो वो किस नाम से लिखा गया है? तो वहां पे इसका नाम था खोटा खूंटा तितकी राय, जिसको सिराजुद्दीन अंसारी सिराज के द्वारा इस जीवनी को लिखा गया है। बता दें कि Khortha में यह पहली जीवनी साहित्य के रूप में माना जाता है जिसको सिराजुद्दीन अंसारी सिराज ने लिखा था। और इसके प्रकाशक के रूप में अगर आपसे पूछा जाए तो बाली डी Khortha कमेटी बोकारो 2012 ईस्वी में इस पुस्तक ए, इस जीवनी पुस्तक का रचना किया गया था। ये 2012 में, 13 लिख देने 2012 में, ठीक ना।
तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखने हैं। बाकी की ये सभी Khortha के ही साहित्यकार हैं, लेकिन इनके बारे में अभी हमको पढ़ना नहीं है, ज़्यादा डिटेल में इन चीज़ों पर नहीं जाएंगे, क्योंकि जो हमारा टॉपिक है हम टॉपिक पे ही रहेंगे, नहीं तो बताने के लिए बहुत कुछ है। तितकी राय की असल नाम की रहे? तितकी राय की असल नाम की रहे तो जमालुद्दीन अंसारी इनका जो है वो ओरिजिनल नाम था। ठीक है, तितकी राय का ओरिजिनल नाम क्या था? तो जमालुद्दीन अंसारी। एक चीज आपको और याद रखना है, इनके पिता का नाम क्या था? तो मोती राय था। तितकी राय के पिता का नाम क्या था? तो मोती राय था, मोती राय। बता दें कि तितकी राय के ऊपर में एक संस्मरण भी लिखा गया है। उस संस्मरण का क्या नाम है? हंसमुख लोक कवि तितकी राय। कंफ्यूजन हो सकता है, हंसमुख लोक कवि तितकी राय, हंसमुख लोक कवि तितकी राय, ये जो है ये संस्मरण लिखा हुआ है। ये संस्मरण किसने लिखा है? जनार्दन गोस्वामी व्यथित के द्वारा लिखा गया है। 2001 ईस्वी में इस संस्मरण को लिखा गया था। अभी आपने बताया Khortha खूंटा तितकी राय, वो क्या था? तो वो जीवनी था। ये दोनों में आप कंफ्यूज नहीं करना है। Khortha खूंटा तितकी राय ये जीवनी है, सिराजुद्दीन अंसारी सिराज ने लिखा है, 2012 ईस्वी में लिखा है। ये पहली जीवनी साहित्य के रूप में जाना जाता है। जबकि दूसरा है हंसमुख लोक कवि तितकी राय, यह एक संस्मरण है और इसको लिखा है जनार्दन गोस्वामी व्यथित के द्वारा, 2001 ईस्वी में इसको लिखा गया था। ये दोनों चीजें आपको याद रखने। तितकी राय, इनका असल नाम क्या था? जमालुद्दीन अंसारी। इनके पिता का नाम क्या था? तो मोती राय। इसका सही आंसर हो जाएगा। आज हमर वीणा तारे कवि की कहे खोजल है। तो आज हमर वीणा तारे ये एक कविता है। किस कवि, ए, किस पुस्तक का रचना है? तो ये आंखी गीत कविता जो है उसी की रचना है, जिसमें से 71 कविता और 11 क्षणिकाएं हैं। उसी 71 कविता में एक यह भी कविता है। श्रीनिवास पांडे जी के द्वारा लिखा गया इस कविता को 2011 में आंखें गीत का प्रकाशन हुआ था 2011 ईस्वी में। ठीक है, जिसके प्रकाशक थे नारायण महतो। प्रकाशक का नाम क्या था? नारायण महतो। ठीक है, ये नाम भी आपको याद रखने। श्रीनिवास पांडे जी के बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा और जानते भी होंगे। 25 दिसंबर 1920 को इनका जन्म हुआ था, 7 अक्टूबर 1986 को इनका निधन हुआ था। कल्याणपुर बरवाडा में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम शालिग्राम पांडे, माता का नाम दुखनी देवी था। Khortha के पुरोधा बाल, Khortha के वाल्मीकि, Khortha के भीष्म पितामह, शिष्ट साहित्य के जनक, अक्षय बोर, Khortha के नागार्जुन आदि कई उपनामों से ये जाने जाते हैं, है ना। तो इनके बारे में तो आप सभी को पता ही होगा। चलिए, तो इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कवि कच्चा कौड़ी टान से परेशान है, कवि Khortha खातिर समर्पित है, Khortha सेवाएं सफल भय के खुश है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल है कि ककर मुँहे मधुर हासी राजे हृदय माझे आधारे घरे किरिन फूले डाली हमर साजे, ऊपरे पंगेते कवि की कहत। तो यहाँ पे जो बात किया गया कि निराशा के माझे आशा के किरण, यानी एक निराशा है तो वहां पे एक आशा की किरण जगती है। कई बार होते कि हम निराश होते हैं तो कुछ हमारे पास ऐसा चीज आ जाता है या कोई ऐसा बोल देता है जिससे एक नया आस जगता है कि हाँ भाई चलो ये होने वाला है। जैसे कुछ दिन पहले सभी छात्रों के मन में निराशा था कि पता नहीं ये सरकार क्या करने वाली है, एग्जाम होगा या नहीं होगा, क्या होगा, लेकिन एक आशा की किरण 14 नवंबर को जारी कर दिया गया, सरकार के द्वारा नोटिस जारी कर दिया गया कि भाई इस इस तारीख को जो है वो परीक्षा होने वाला है। तो छात्रों के पास एक उम्मीद की नई किरण जगी है कि हाँ भाई चलो अब एग्जाम होने वाला है। तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे इस कविता के माध्यम से भी बताने का प्रयास किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोवाक टूसा माने की हो है? तो लौवाक टूसा यानी कद्दू, है ना, कद्दू तो ये इसके बारे में आप सभी को पता ही है। तो टूसा का अर्थ होता है आगे का जो फुनगी होता है ना, जो पूरा कोमल भाग होता है उसको बोला जाता है। तो लौवा यानी कद्दू के फुनगी यानी आगे का पूरा जो कोमल पार्ट होता है उसी को बोला गया है लौवा के टूसा। अगला सवाल देखते हैं, धधैनी ककर कैसन शब्द लागे? तो धधैनी जो वो किस प्रकार का शब्द है? तो यह जो वो संज्ञा शब्द है। कैसा शब्द है? संज्ञा शब्द है और यह भाववाचक संज्ञा के शब्द शब्द है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। कमैनी कौन किस्म एक संज्ञा है? तो कमैनी जो वो यह जातवाचक संज्ञा के शब्द है, जातवाचक संज्ञा के शब्द है कमैनी। चलिए कमैनी थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, इसका आंसर ये संज्ञावाची शब्द ये भी है लेकिन भाववाचक संज्ञा के रूप में इसे हम देख सकते हैं, है ना। तो कमैनी जो होगा वो भाववाचक संज्ञा के रूप में होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। लुरगर, लुरगर कैसन शब्द लागे? लुरगर यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, इसका हो जाएगा लुरगर, ठीक ना। तो ये पूछा जा रहा है कि लुरगर जो वो किस प्रकार किस तरह का शब्द है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। या जो वो एक विशेषण शब्द है तो विशेषणवाची शब्द है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर तेरह, एकर में विशेषण शब्द कौन टा हक है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा शब्द जो वो विशेषण शब्द है, विशेषणवाची। तो ये संख्यावाची विशेषण है पांच, बाकी के खिसरना यानी हंसना ये तो सभी क्रियावाची शब्द है, तो ये सभी अलग अलग शब्द है, जबकि पांच जो वो संख्यावाची विशेषण है। एकर में विशेषण ले संज्ञा बनल शब्द हक है। इनमें से कौन सा शब्द है जो विशेषण से संज्ञा बना हुआ शब्द है? गेजागिरी, मोटैनी, चिकनौटी, तो ये सभी आंसर हो जाएगा। ये सभी शब्द जो है वो यहीं से बना है। गेजा का अर्थ क्या होता है? बेईमानी। अब देखिए मोट, मोट शब्द जो है ये विशेषण शब्द है, ठीक है। मोट, पातर, लंबा, करिया, गोर, ये सभी जो वो विशेषणवाची शब्द है। चिकन, चिकन ए, ये सब हो गया चिकन, खुरदरा, जैसे बोलते हैं ना ये बहुत चिकन है, ये बड़ी पातर है, ये बड़ी मोट है, इस बड़ी गोर है, ये बड़ी करिया है, ये सभी शब्द जो होते हैं वो विशेषणवाची शब्द होते हैं जो विशेषता बताता है।
ठीक उसी प्रकार से गेजा, गेजागिरी यानी गेजा का अर्थ बेमानी भी होता है, है ना। तो ये सभी जो वो विशेषण से ही बने हुए शब्द है, संज्ञावाची शब्द। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, एकर में संप्रदान कारक कर विभक्ति नाय लगे नाय हके, इनमें से कौन सा जो वो संप्रदान कारक का विभक्ति नहीं है। अब सवाल तो ये उठता है कि संप्रदान कारक बोलते किसे हैं, तो कहता है कि जकर पहिल पद यानी जो जोन समास के पहिल पद जो है वो अव्यय और प्रधान रहो है ओकरा अव्ययी भाव समास बोलल जाए। समान रूपे अव्यय उपसर्ग और शब्द दोहरावे के आवृत्ति से बनल शब्द जो है वो अव्यय अव्यय हो जाए और ओकरे की कहल जाए ओकरा यहाँ पे अव्ययी भाव समास के बारे में यहाँ पे ए, आपको याद रखना है संप्रदान कारक। आइए अब हम बात करते हैं संप्रदान कारक के बारे में। संप्रदान कारक की बात किया जाए तो यहाँ पे कुछ कुछ चीजें आपको याद रखनी है। जैसे हिंदी में बोलते हैं ना के लिए, के लिए, उसके बाद को, ये सभी जो है वो हिंदी के लिए जो है वो संप्रदान कारक का विभक्ति है। लेकिन Khortha में क्या होगा, Khortha में होता है इसके लिए ले, ए, लागिन, लेल, खातिर और, और भी ये इस तरह के जो भी विभक्ति होता है वो Khortha में संप्रदान कारक के लिए विभक्ति होता है। अब सवाल उठता है कि आखिर में संप्रदान कारक होता क्या है, ये तो बताइए। आप एग्जाम्पल बता रहे हैं कि हाँ भाई इसका विभक्ति ये होता है, लेकिन आखिर में संप्रदान कारक क्या होता है। तो हमने बोला कि मंगरा ने, मंगरा ने बुधना को, मंगरा ने बुधना को सुकरा खातिर या सुकरा खातिर, सुकरा खातिर लाठी से, लाठी से मारले। अब देखिए यहां पे एक हमने पूरा वाक्य लिखा है, इस चीज को अगर ध्यान से आप पढ़ेंगे तो यहां पे बहुत कुछ आपको समझ में आएगा। मंगरा ने, यहां पे कौन सा कारक है, मंगरा जो है भाई कर्ता कारक है। ये कर कौन रहा है काम को, मंगरा कर रहा है। कर्म कारक, कर्म किसके ऊपर पड़ रहा है, बुधना के ऊपर। बुधना को सुकरा खातिर, यानी उद्देश्य क्या है, सुकरा के लिए वो काम कर रहा है। किसके लिए कर रहा है, सुकरा। हो सकता है उसका सुकरा जो है वो मंगरा का भाई होगा, उसको मार दिया होगा बुधना ने, तो बाद में उसको बदला लेने के लिए जो वो मार रहा है। लाठी से, अब यहां पे सवाल उठ रहा है करण कारक क्या है, तो करण कारक है लाठी से, जिसके साथ से विभक्ति लगा होता है तो वो क्या होता है, करण कारक होता है। तो अब देखिए ये हो गया कर्ता कारक, ये हो गया कर्म कारक, ये हो गया संप्रदान कारक, जिसके लिए जो उद्देश्य के साथ में उसने काम किया, कार्य को किया। और ये क्या हो गया, लाठी क्या हो गया, करण कारक हो गया।
तो ये सभी चीजें आपको याद रखने। कारक के तो ऐसे आठ भेद होते हैं, यहाँ पे हमने आपको एक सेंटेंस के माध्यम से चार कारक बताने का प्रयास किया। इसके अलावा आपका संप्रदान के बाद अपादान कारक होता है, संबो-, ए, संबोधन कारक होता है, ठीक है, उसके बाद आपका संबंध कारक बोधक होता है। तो ये सभी चीजें आपको ए, पता होगा इसके बारे में, और अगर नहीं पढ़ा है तो जल्द ही आपको कारक के, कारक पे आपको सेपरेट वीडियो दिया जाएगा। और ग्रामर पार्ट तो अभी हमारा बचा हुआ है, ग्रामर पार्ट अभी शुरुआत नहीं हुआ है। जब आप एक बार ग्रामर पार्ट पढ़ लेंगे पूरा तो यकीन मानिए कि वैसा ग्रामर आपने अभी तक जो वो khortha में तो नहीं पढ़ा होगा, इतना हम आपको बता देते हैं। जब आप एक बार पूरा ग्रामर पढ़ लेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ से कोई कठिनाई नहीं होने वाला है। और ये पता है कि अब आपका जो दिक्कत है वो khortha के ग्रामर में ही पार्ट में आपको दिक्कत होने वाला है, इसलिए बहुत जल्दी आपको इस पर भी हम लोग काम कर रहे हैं, बहुत जल्दी आपको इस पर भी वीडियो मिलेगा। और बेफिक्र होकर के रहें, यहाँ अगर आप हमारे साथ जुड़े तो यहाँ पे आपको हर चीज़ दिया जाएगा, यहाँ पे आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। एग्जाम से पहले आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे संप्रदान कारक क्या था, खातिर, खातिर, लेल, लागिन, यानी जिस खातिर। यहाँ पे एक और एग्जाम्पल इस तरह से हम बताते हैं कि राम ने रावण को सीता के खातिर या सीता के लिए मारा, तो राम ने आखिर में रावण को मारा, तो राम यहाँ पे कौन है, कर्ता कारक है, जो कार्य को किए, ठीक है। यहाँ पे उद्देश्य क्या था, सीता के लिए, यानी सीता के खातिर। तो सी-, उद्देश्य क्या था यहाँ पे, उद्देश्य जो होता है, उद्देश्य क्या था, सीता के लिए उन्होंने मारा था, ठीक है। अब कर्म किसके ऊपर पड़ा, आखिर में मरा, मरा कौन, तो रावण। तो रावण जो है वो वहां पे कर्म कारक है। बाण से मारा, तो बाण वहां पे क्या हो जाएगा, तो ये सब चीज हम, अ, जब हम पढ़ेंगे कारक पूरा तो वहां पे डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे बोल रहा है कि कौन सा संप्रदान कारक का विभक्ति नहीं है, तो तीन गो तो है, कर जो वो ये पे नहीं होगा। अगला सवाल देखते हैं, जाओ जिंदगी में कौन समास है। जाओ जिंदगी, जाओ जिंदगी में कौन समास है, तो इसमें जो समास है वो अव्ययी भाव समास है, अव्ययी भाव समास है। इसमें इसका पहला पद जो होता है वो प्रधान होता है, ठीक ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। जैसे इसमें कुछ एग्जाम्पल के रूप में अगर बात करें तो पैत घर, भैर पेट, राते रात, भैर गात, दिने दिन, हेठमुड़िया, निमोहिया, हाँ, बिन बियाहल, तरहात, इस तरह से। जैसे हिंदी में आपने कई बार सुना होगा जिस शब्द के पहले अनु, आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर, जैसे अनुरूप, आजन्म, प्रतिदिन, यथासंभव, हर संभव, तो इस तरह के शब्द जो होते हैं वो अव्ययी भाव समास के अंतर्गत आता है, जिसका पहला पद जो होता है वो प्रधान होता है, ठीक ना, और अव्यय होता है और प्रधान होता है।
अगला सवाल है, हम कैसे जियब कहानी कर पात्र नाय लागे। तो हम कैसे जियब कहानी कर पात्र नाय लागे, इनमें से कौन सा पात्र जो वो इसका नहीं है? तो झबरू, पार्वती, महेश्वर और चुनिया, ये तीनों पा-, पात्र जो है वो हम कैसे जियब कहानी का ही पात्र है, लेकिन झबरू जो वो इस कहानी का पात्र नहीं है। झबरू किस कहानी का पात्र है? यह जो है वो उबार कहानी का पात्र है, यह उबार कहानी का पात्र है, है ना, जो कि सोंध माटी कहानी संग्रह से लिया गया कहानी है और इसको विनोद कुमार के द्वारा लिखा गया है। तो सवाल उठता है कि हम कैसे जियब ये किस पुस्तक से का, ए, कहानी है? तो यह कहानी संग्रह जो वो छाहर से लिया गया है, है ना, छाहर कहानी संग्रह का ही कहानी है जिसको चितरंजन महतो चित्रा ने लिखा है। इसके मुख्य पात्र महेश्वर है। इसके अलावा इसमें कई सारे पात्र आए हैं, तो वो सभी पात्र आपने पढ़ा होगा कहानी में, तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। सुकरा घरे के आयल है, ये वाक्य सर्वनाम पद कौन टहक है? तो सुकरा घरे के आयल है, अब यहाँ पे के देखिए, आना जाना ये सभी तो क्रियावाची शब्द है, ठीक है। सुकरा क्या है? तो ये संज्ञा है, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि के, यहाँ पे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो अनठेकानवाची, अनठेकान, अनठेकान यानी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। यहाँ पे कोई निश्चित नहीं है कि कौन आया है, है ना। सुकरा घरे के आयल है, अब ये पता थोड़े ना है हमको, ठेक-, पता होता तो ठेकानवाचक यानी निश्चयवाचक होता, जहां पे पता नहीं है तो वो अनठेकानवाचक सर्वनाम हो गया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, हमर बेटा कॉलेज में पढ़े है, और सर्वनाम के छह, छह भेद होते हैं, वो सभी चीजें तो आपको पता होगा। चलिए, हमर बेटा कॉलेजे पढ़े है, ये वाक्य हमर की लागे, हमर यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सर्वनामी विशेषण। ये जो है वो सर्वनामी विशेषण है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है, बुधना घर पहुंचे हतक, बुधना घर पहुंचे हतक, एकर में कौन काल है? तो बुधना जो वो घर पहुंच रहा होगा, अब देखिए यहाँ पे कंफर्म नहीं है, पहुंच रहा होगा, ये एक शक है, हो सकता है कि पहुंच भी गया होगा, हो सकता है नहीं भी पहुंचा होगा, तो ये एक सकाहा वर्तमान काल है, है ना। ये सकाहा वर्त-, बात तो कर रहा है वर्तमान काल का ही, लेकिन शक है, यानी वहां पे संभा-, एक संभावना है कि पहुंच भी गया होगा या तो पहुंचने वाला होगा, रास्ते में होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सुखन एक धाव दिल्ली गेल हल, सुखन एक धाव दिल्ली गेल हल, ये वाक्य कौन काल है? यहां पे आपको बताना है कि ये कौन काल के अंतर्गत आएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी पूरा भूतकाल, क्योंकि ये का-, ए, पहले का बात कर रहा है, एक समय में वो दिल्ली गया था, तो ये पहले का बात कर रहा है भूतकाल का, तो ये पूरा भूतकाल हो गया जो कि पूरा हो चुका है, जा चुका है वो। मंगरा फुलवा से गढ़िया प्यार करो हल, एकर में कौन काल है? तो मंगरा फुलवा से गढ़िया प्यार करो हल, एकर में कौन काल है?
तो करो हल, तो यहाँ पे क्या है, करता था, और था जहां पे शब्द हो तो यानी वो भूतकाल की बात कर रहा है, वो समय बीत चुका है, बीतल काल के यहाँ पे बारे में बात किया जा रहा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। काटेक क्रिया ले संज्ञा बनल शब्द हकै, काटेक क्रिया ले संज्ञा शब्द बने लगे, तो काटेक क्रिया से संज्ञा शब्द बनल शब्द जो है वो कौन सा होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कटान। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कटान शब्द जो हो जाएगा वो संज्ञावाची शब्द है, काटेक क्रिया शब्द से बना हुआ है। उबार कहानी में पंच के मुख्य कौन कौन बनल हला? तो उबार कहानी में, उबार कहानी ये आपको पता ही होगा, सोंध माटी, सोंध माटी से लिया गया कहानी है। सोंध माटी का पहला कहानी है और इसका अंतिम कहानी जो है वो हुब है, है ना। इसका अंतिम कहानी हुब है और पहला कहानी उबार है। उबार कहानी में कई ऐसे पात्र हैं जो कि सभी पात्रों के बारे में आपने तो पढ़ा होगा। तो इसमें जो पंच जो वो मुख्य रूप से जो था वो कौन कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी बीरू और महेश। यही बीरू और महेश ये दोनों था जो कि ए, उसका ए, ए, गाय खोल करके और दूसरे, दूसरे के खेत में जो वो हिला देता है, घुसा देता है, और बाद में उस पर पंचायती बैठता है, पंचायती में उसको जुर्माना भी लगाया जाता है। अब पंचायती करने के लिए लोग बीस रुपया घूस भी लेता है, बोलता है बीस रुपया घूस दो तब तेरा प-, मतलब ये पंचायती करेंगे, बीस रुपया घूस भी लेता है, दो सौ रुपया इसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जाता है, जिसके कारण से वो अपना खेत वगैरह बेच देता है, घर बारी बेचता है, उसको वो बेच करके पाँच सौ रुपये में बेचता है, जो कि उसके बाद दो सौ रुपया जुर्माना जो वो भर देता है उसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, पंचायती करवे खातिर बीरू झबरू से कितना घूस ले रहा है? तो बीस रुपया ले ले, बीस रुपया जो वो घूस ले रहा, दो सौ टका जुर्माना लगल है, दो सौ टका जुर्माना लगल है। खेत कते में बेच ले ले? पाँच सौ टका में, घर बारी है ना, घर बारी बेच ले ले, खेत ना घर बारी, घर बारी जो भी है जमीन बेचा था पाँच सौ रुपये में। चलिए, झबरू आर के एक संगे आबा, ए, आबाद या फसल ओगरी करो हले, तो झबरू आर आपन के एगार संगे हले जकर साथे फसल ओगरो हले, तो वो हले बुधन, बुधन अगर सही आंसर भय जीते, तो छब्बीस का बी आंसर हो जीते। ओद दीदा कहानी कर मुख्य पात्र लागे, तो ओद दीदा कहानी के मुख्य पात्र कौन सा है? तो ओद दीदा के मुख्य पात्र कौन है? तो चानो वाली, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओद दीदा कहानी के मुख्य पात्र जो है वो कौन हो जाएगा? चानो वाली। तो बता दें कि यह सोंध माटी से लिया गया ए, कहानी है, सोंध माटी से ही लिया गया, सोंध माटी जो पुस्तक है उसी से लिया गया कहानी है, सोंध माटी से, जिसको विनोद कुमार ने लिखा है, जिसको रचना किसने किया? तो विनोद कुमार के द्वारा लिखा गया रचना है। अगर हम थोड़ा सा सोंध माटी के बारे में अगर बताने का प्रयास करें, है ना, थोड़ा सा अगर हम सोंध माटी के बारे में अगर बताने का प्रयास करें तो उन्नीस सौ नब्बे में इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ था, उन्नीस सौ नब्बे में पहला प्रकाशन आया था, ठीक है। इसका प्रकाशक जनजातीय भाषा अकादमी रांची था, जो कि बिहार झारखंड। इसमें दस कहानी है, इकतीस कविता है, लेकिन कविता आपको नहीं पढ़ना है, केवल आपको दस कहानियां पढ़ना है, ठीक ना। ये सभी चीजें आपको याद रखनी। इसका पहला कहानी उबार है और अंतिम कहानी खूब है।
ओद दीदा कहानी में लेखक के, अच्छा यहाँ पे इसका आंसर हमने बता दिया, आंसर इसका हो जाएगा चानो वाली, ठीक ना। ओद दीदा कहानी में लेखक के कौन पूरा नाय हवो है, कौन साध पूरा नाय हवो है, है ना। ओद दीदा कहानी में लेखक के कौन साध पूरा नाय हवो है, यहाँ पे साध छूट गया है, यानी कौन सा ए, जो एक मन था उसका वो पूरा नहीं हो पाता है, तो चानो वाले के गोड़ लगे के मन जो वो पूरा नहीं हो पाता है, साध उसका जो होता है लेखक का वो पूरा नहीं हो पाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तब तक वो मर जाती है, है ना। बूढ़ा संज्ञा रूपे कौन संज्ञा पढ़ते लागे, तो बूढ़ा संज्ञा रूपे कौन संज्ञा पढ़ते लागे, किस प्रकार का शब्द है ये आपको बताना है। तो यह जो है वो एक जातिवाचक संज्ञा के बारे में बता रहा है, जातिवाचक संज्ञा के बारे में बता रहा है। अब बूढ़ा या वृद्ध ये दोनों जो वो क्या है, जातिवाचक संज्ञा है, जिससे बूढ़ा यानी वृद्ध का हमको भाव ए, एक जाति का पता चल रहा है कि जो भी व्यक्ति वो वृद्ध तरह का है। जवान, जवान क्या हो गया, यह भी जातिवाचक संज्ञा के बारे में बता रहा है, ठीक है। छुआ, छुआ भी क्या है, जातिवाचक संज्ञा है, संज्ञावाची शब्द है, लेकिन वो ए, जैसे अगर बोले कि लड़की या छौड़ा, छौड़ी, ये सभी जो हो जाएगा वो क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा के बारे में बता रहा है। लड़का, लड़की, ठीक है। अगर बोले राज्य, राज्य क्या है, जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन अगर बोल दे कि रांची राज्य में झारखंड, तो झारखंड क्या है, झारखंड जो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अब यहीं पे बूढ़ा में अगर यहाँ पे एक शब्द सिर्फ एक यहाँ पे जोड़ देते बुढ़ारी, तो क्या हो जाता, तो बुढ़ारी यहाँ पे कर देते हैं तो ये भाववाचक संज्ञा हो जाएगा, है ना, ये भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। बुढ़ारी में भी अगर कोई नाम जोड़ दें, जैसे मंगरा बूढ़ा, मंगरा बूढ़ा, तो यहाँ पे मंगरा जो शब्द जुड़ गया तो ये क्या हो जाएगा फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी कोई व्यक्ति व्यक्तिगत नाम बोल रहा है, है ना, मंगरा दादा, तो ये व्यक्तिगत नाम के बारे में यहाँ पे आ गया, तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो हो जाएगा ये। गोठवाचक यानी समूहवाचक, जहां से भीड़ भाड़ का बारे में यहाँ पे जिक्र हो, जैसे मेला हो गया, है ना, और भी कई ऐसे सम्मेलन होते हैं, सभा होता है, सेना हो गया, जहां पे भीड़ इकट्ठा होता है, है ना। क्लास, क्लास में देखते हैं कि कई सारे स्टूडेंट बैठे होते हैं, तो वो सभी भाव भाववाचक गोठवाचक संज्ञा यानी समूहवाचक संज्ञा को दर्शाता है। बाकी के द्रव्यवाचक संज्ञा, चीज वस्तुवाचक संज्ञा के बारे में तो आप सभी को पता ही है, पानी, चीनी, जो भी नाप तौल करने वाला होता है वो सभी आता है। एगो बूढ़ा आदमी सड़क पार करो हल, हिया बूढ़ा कैसन शब्द हके, तो एगो बूढ़ा आदमी सड़क पार करो हल, हिया बूढ़ा कैसन शब्द हके, तो यहाँ पे अगर पूछा जाए तो यहाँ पे जो वो विशेषण शब्द है। अब बोले कि थोड़ी देर पहले तो आपने बोला कि वहां पे कि संज्ञा है, तो यहां पे विशेषण कैसे हो गया? अब ये देखिए सेंटेंस के ऊपर है, जैसे आदमी सड़क पार करो हल, लेकिन कौन सा आदमी पार कर रहा था? बूढ़ा आदमी। तो यहां पे एक विशेषता बता रहा है कि आदमी सड़क पार कर रहा था, लेकिन कैसा आदमी था? बूढ़ा आदमी था। अगर बोले कि लंगड़ा आदमी था, लंगड़ा आदमी था, छोटा आदमी था, नाटा आदमी था, गोरा आदमी था, तो ये सभी जो हो जाएगा वो सब क्या है? ये सभी विशेषण है। तो ये सभी विशेषण विशेषता बता रहा है उसका आदमी का। तो यहां पे क्या हो जाएगा? विशेषणवाची शब्द है। तो कई बार शब्द जो है वो सेंटेंस के ऊपर भी निर्भर पड़ता है, करता है कि वो पूरा सेंटेंस आपका कैसा है, उसके आधार पे वहां पे तय होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बड़का बुजुर्ग बिरसा में कौन अलंकार है? तो अलंकार के बारे में आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो थोड़ा सा ये कठिन कठिन विषय है अपने आप में। तो बता दें कि जहां पे व्यंजन वर्णों की आवृत्ति होती हो उसी को हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ब, देखिए कि ब क ये सभी का जो है वो बार बार क्या हो रहा है, र र का, स का हो गया, ब का हो गया, यहाँ पे क्या है कि आवृत्ति हो रहा है। एक उदाहरण यहाँ पे है, जैसे बंदवु गुरु पद पदुम परागा, सुरुचि सुबास सरग सरस अनुरागा। बंदवु गुरु पद पदुम परागा, सुरुचि सुबास सरस अनुरागा। तो यहां पे जो वो प द स र की बार बार आवृत्ति हो रही है, जिसके कारण से वो सब क्या होता है, ये अनुप्रास अलंकार का उदाहरण है। अलंकार जब पढ़ेंगे तो उसके बारे में हम एक एक करके समझेंगे क्या होता है अलंकार। तो ये आभूषण एक रूप में भाषा का आभूषण के रूप में जाना जाता है, है ना। अलंकार का अर्थ होता है आभूषण। ठीक है, तो ये भी हो सकता है कि अगर आपसे सवाल में पूछ ले तो ये आपको बता देना है आंसर में कि आभूषण इसका अर्थ होता है। शेख भिखारी के जन्म कौन साल भेल हले? तो शेख भिखारी के बारे में अगर बात करें तो 1819 ईस्वी में खुदिया लोटवा गांव जो कि ओरमांझी रांची में इनका जन्म होता है। ये टिकैत उमराव सिंह के दीवान थे और इन्हें फांसी 8 जनवरी अठारह ईस्वी को मोरा मोराबादी टैगोर हिल में टिकैत उमराव सिंह के साथ में दे दिया गया, फांसी दिया गया 8 जनवरी अठारह ईस्वी को। उमराव सिंह की बात किया जाए तो वो टिकैत थे जिनका जन्म खटंगा पातर गांव में, जो कि रांची और मांझी थाना में ही पड़ता है, तो खटंगा पातर वो अगल बगल के ही गांव थे, तो खटंगा पातर में इनका उमराव सिंह का जन्म होता है। और शेख भिखारी का जन्म कहाँ पे होता है? तो खुदिया लोटवा गांव में, खुदिया लोटवा गांव, ये ओरमांझी थाना रांची में पड़ता है, रांची जिले में, ठीक ना। कब जन्म हुआ था? 1819 में, अठारह में फांसी पड़ा था। ये दोनों चीजें आपको याद रखनी। उबायत पोखर शब्द माने की हबो है? उबायत पोखर के शब्द का अर्थ अगर यहाँ पे पूछा जाए कि Khortha के अर्थ पर या इसका अर्थ क्या होता है, तो हैजा इसका आंसर होता।
चुनिया कौन कहानी के पात्र है? चुनिया जो वो किस कहानी के पात्र हैं? तो ये आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हम जियब कैसे। हम जियब कैसे, यह आतंकवादी प्रभावित कह सकते हैं कि एक कहानी के बारे में इसमें बताया गया है, जो कि छाहर कहानी संग्रह के अंतर्गत यह कहानी लिखा गया है। चितरंजन महतो चित्रा के द्वारा इस कहानी को लिखा गया। चुनिया एक विधवा औरत होती है जिसके पति का नाम रहता है डमरू, जो कि पुलिस मुठभेड़ में मारा जाता है। बाद में वो अपना जीवन यापन करने के लिए, अपने बच्चों को पोसने के लिए क्या करती है, तो दारू वगैरह चुआती करती है और वहां पे अपने बच्चों का जीवन यापन करती है, किसी तरह से अपने बाल बच्चों को पोस करके बड़ा करती हैं। तो ये सभी चीजें आपको ध्यान रखनी है। देवता के खाए के लिए डाकिन, ये सब तो कहानी ही है। खूब जो है वो ये कहानी है। ओ दीदा ए, हम कैसे जियब और देवता के खाए के लिए डाकिन, ये सभी कहानी का पार्ट ही है जो कि ये सभी के अंतर्गत आता है। अलग अलग कहानी से जोड़ा हुआ है। कुछ सौंध माटी की कहानी है, कुछ छाहर कहानी की संग्रह संग्रह से लिया गया है। मन चरैया कौन विधा किताब लगे? मन चरैया, तो मन चरैया की अगर बात किया जाए तो पहले तो बता दें कि यह जो वो एक शब्द चित्र यात्रा वृत्तांत है, माफ कीजिएगा, यह एक यात्रा वृत्तांत है। यात्रा वृत्तांत इसके लेखक कौन है? तो मन चरैया के लेखक जो वो पंचम महतो है, पंचम महतो है। लेखक भी पूछा जा सकता है। अब सवाल उठता है कि इसके भूमिका लेखक कौन है? तो दिनेश दिनमणि के द्वारा इसकी भूमिका लिखे गए, दिनेश दिनमणि के द्वारा। अगर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़े होंगे तो आपको वहां पे जो पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है वहां पे सबको डिटेल वाइज यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो आप जरूर ज्वाइन कर लेंगे, वहां पे आपको सारा पीडीएफ अवेलेबल करवाया गया है और ऐसा पीडीएफ है जो कि आप कम समय में आसानी से उन सारी चीजों को आप अच्छे से कवर कर सकेंगे। इसका प्रकाशन 2008 में हुआ था, 2008 में इसका प्रकाशन हुआ था। इसके अंतर्गत आठ जो वो यात्रा वृत्तांत को शामिल किया गया है। Khortha की यात्रा वृत्तांत की एकमात्र पुस्तक माना जाता है मनचरैया। सवाल यहां से भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखने की मनचरैया जो वो यात्रा वृत्तांत है, यात्रा वृत्तांत है। किसके द्वारा लिखा गया? पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। 2008 में इसका प्रकाशन हुआ। इसमें आठ जो वो कुल यात्रा वृत्तांत को शामिल किया गया है। बालीडीह Khortha कमेटी के द्वारा इस, इस पुस्तक का जो प्रकाशन प्रकाशक है। Khortha के यात्रा वृत्तांत की एकमात्र पुस्तक मानी जाती है मनचरैया, जिसमें से आठ यात्रा वृत्तांत अंडमान, काठमांडू डहरे, उज्जैनी, तिरुपति, हवाई यात्रा, कोणार्क यात्रा, गंगा सागर और धरती सड़क शांति कुंज, ये आठ यात्रा वृत्तांत जो वो इस पुस्तक में शामिल किया गया है, इस यात्रा वृत्तांत में। चलिए आगे बढ़ते हैं, और अगर आपको और भी डिटेल जानना है तो टेलीग्राम ज्वाइन करें, वहां पे आपको सारा पीडीएफ प्रोवाइड करवाया गया है। छुआछूत और मानवीय संवेदना ऊपर लिखायल कौन कहानी हके? तो छुआछूत के ऊपर लिखा गया कहानी जो है वो है ओद दीदा, ओद दीदा, जिसके पात्र कौन है? चानो वाली। चानो वाली, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, है ना, ओद दीदा में, जो कि एक विधवा औरत रहती है जो कि महतो के घर में काम करती है, लेकिन महतो घर के जो बच्चे होते हैं वो उनको, इनको इतना सम्मान नहीं देते हैं, है ना। हालांकि पूरे गांव में, पूरे गांव में ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होती हैं, चानो वाली, चानो वाली के नाम से पुकारते हैं, क्योंकि चानो गांव में इनका जन्म हुआ था, इसीलिए इसका, इनका नाम जो है वो चानो वाली पड़ गया। इनके तीन बच्चे थे, रेशमी, जीरवा और कोल्हा। ये अपने बच्चों का पालन पोषण करने के लिए महतो घर में काम कर, करते थे। और वहीं पे एक और कहानी इंपॉर्टेंट वहां पे बताया जाता है कि निर्मल महतो एक बच्चा रहता है जिसकी माँ मर जाती है, तो उसको दूध पिला करके चानो वाली ही जो वो उसको निर्मल महतो को बड़ा करते हैं। तो ये भी आपको याद रखने हैं। ये बड़ा ही सरल स्वभाव की महिला रहती है चानो वाली। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उबार मायके लोर और हूब, ये सभी जो वो सोंध माटी की ही रचना है, है ना। तो ये सोंध माटी किताब से ही लिया गया सभी रचना है, तो इसका सही ये सभी चीजें आपको याद रखनी है। रोजगार खातिर पलायन मजदू-, मजबूरी ऊपर लिखायल कहानी है, यानी रोजगार खातिर पलायन मजदूरी ऊपर, ठीक है, लिखायल कहानी है कि मजदूरी, यहाँ पे मजदूरी होगा, है ना, मजदूरी ऊपर लिखायल कौन सा कहानी है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यहाँ हो जाएगा माइके लोर। माइके लोर ये सोंध माटी की ही रचना है, है ना, सोंध माटी की ये रचना है, इसके बारे में आपको पता होगा, है ना। इस कहानी को आपने पढ़ा होगा तो सभी चीजें आपको पूरी कहानी आपको आसानी से याद होगा। सुरजा इसका एक पात्र है जिसके बारे में आपने पढ़ा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कवि ए के झा जी का जन्म ठाव बतावा। तो कवि ए के झा जी का जन्म ठाव कौन सा है? तो ये ए के झा जी का जन्म ठाव अगर पूछा जाए तो चंडीपुर बोकारो में इनका जन्म हुआ था। चंडीपुर बोकारो में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? तो चंडीपुर बोकारो में। बता दें कि अगर ए के झा जी के बारे में अगर हम कुछ बताना चाहे तो इनके बारे में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें आपको याद रखना है। इन्हें झारपात के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म बीस जून, बीस जून उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को इनका जो है वो जन्म हुआ था, ठीक है। जबकि इनका निधन अगर आपसे पूछा जाए तो निधन भी कई बार पूछे जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपको कम से कम जन्म तिथि तो जरूर याद होनी चाहिए। इनका पिता का नाम, इनके पिता का नाम लक्ष्मी नारायण झा था, माता का नाम कुसुमबाला देवी। चंडीपुर कसमार बोकारो में इनका जो वो जन्म होता है। झारपात के उपनाम से जाने जाते हैं। ये मौसम विज्ञानी के रूप में भी जाने जाते हैं। धारा गगन सिद्धांत इन्होंने दिया था। साथ ही साथ Khortha ढाकी क्षेत्र कमेटी कोठार रामगढ़ के ये संस्थापक के रूप में भी माने जाते हैं, जो कि तेरह अप्रैल उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को स्थापना हुआ था। इनकी कई रचनाएं हैं, खोटा काठे पैदे खंडी, गैदे खंडी, सामाजिक सरजुत निसैन, Khortha से सदानिक व्याकरण, कविता पुराण, सैर सगरठ, मेका मेकी ना मेट माट जो कि एक नाटक है, पूटी और पालू जो कि एक शब्दचित्र है। कई रचनाएं इनके द्वारा की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल की ओर आते हैं। अगला सवाल है, शिवनाथ परमाणिक जी के मायक नाम बतावा। शिवनाथ परमाणिक जी के मायक नाम बतावा। तो पहला तो शिवनाथ परमाणिक जी के बारे में आपको कुछ चीजें आपको ध्यान रखने हैं। शिवनाथ परमाणिक की बात किया जाए तो तेरह जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था? तेरह जनवरी 1950 ईस्वी को इनका जन्म हुआ था। ठीक है, कहां पे हुआ था? तो बैदमारा बोकारो में इनका जन्म हुआ है। बैदमारा गांव का नाम है, बैदमारा गांव बोकारो में इनका जन्म होता है। इनके माता का नाम तिनकी देवी और इनके पिता का नाम मुरलीधर परमाणिक था। तो इनके माता का नाम क्या होगा? तिनकी देवी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। दामोदरे कोराय, तातल और हेमाल, रुसल पुटूस, मत्स्यगंधा, बेलंदरी, पयान गीत जैसी कई ऐसी रचनाएं हैं जो कि शिवनाथ परमाणिक जी के द्वारा किया गया है, जिसमें से सबसे ज्यादा चर्चित रचनाओं में अगर बात करें तो दामोदरे कोराय है, जो कि एक खंड काव्य है और पहली खंड काव्य के रूप में माना जाता है, जिसमें से 6 सर्ग इसमें शामिल है। ठीक है, इसके अलावा और भी रचनाएं हैं, लेकिन इतना चीज कम से कम आपको याद रखनी है। Khortha निबंध संग्रह के पहिल प्रकाशन बच्छर बतावा। Khortha निबंध के बारे में अगर बात करें तो यह बी एन ओहदार की रचना है, जिन्हें सब्यसाची उपनाम से जाना जाता है। बी एन ओहदार, बी एन ओहदार के बारे में अगर बात करें तो इनको सब्यसाची उपनाम से जाना जाता है, है ना, सब्यसाची उपनाम से जाना जाता है। कई बार सवाल पूछा जाता है कि सब्यसाची उपनाम से कौन Khortha साहित्यकार के जानल जाए है या कौन Khortha साहित्यकार के उपनाम सब्यसाची लगे, तो बी एन ओहदार के। आगे बढ़े, कुछ चीजें और बता देते हैं। Khortha निबंध की अगर बात किया जाए तो इसका पहला प्रकाशन हुआ था 1990 में, तो 1990 में इसका पहला प्रकाशन हुआ था। दूसरा प्रकाशन इसका जो है वो 2016 में, ठीक है, इसका दूसरा प्रकाशन 2016 में होता है। प्रकाशक जनजातीय भाषा अकादमी रांची, जो कि बिहार झारखंड माना जाता है, 1990 में जब प्रकाशन हुआ था। इसमें निबंधों की संख्या कुल 12 निबंध इसमें शामिल किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दामोदरे कोराय काव्य के भूमिका लेखक के नाम बतावा। दामोदरे कोराय के भूमिका लेखक के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो भूमिका लेखक के बारे में अगर बात करें तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ए के झा। ए के झा ने इसकी भूमिका लिखी है। अब यहाँ पे कंफ्यूज कर सकते हैं कि शिवनाथ परमाणिक की रचना तो ए के झा कैसे हुए, तो भूमिका कोई दूसरा व्यक्ति भी, कोई दूसरा साहित्यकार भी लिख सकता है किसी भी रचना के। ठीक है, ये चीजें आपको याद रखने हैं। यहाँ से भी कई बार सवाल जो वो पूछा जाता है और इसमें लोग कंफ्यूज भी होते हैं कि लेखक वो हैं तो अन्य व्यक्ति कैसे हो सकता है। तो ये सभी चीजें आपको याद रखने हैं। शिवनाथ परमाणिक ने रचना की है दामोदरे कोराय की, भूमिका ए के झा के द्वारा किया गया है, लिखा गया है। काव्य की कथावस्तु सारांश जो लिखा गया वो शांति भारत के द्वारा लिखा गया है। प्रकाशन 1986 ईस्वी में इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ था, 1986 में दामोदरे कोराय का। ठीक है, प्रकाशक है Khortha साहित्य संस्कृति परिषद भतुआ बोकारो, इसका जो वो क्या है प्रकाशक के रूप में जाना जाता है। तो प्रकाशक का नाम भी आपको याद रखने हैं। इसमें सर्गों की संख्या कुल 6 खंडों में ये बटा हुआ है। मेला, सरंची कमल, राजवैद, खून, अमर चाटान और हाड़पा, ये 6 खंडों में जो वो बटा हुआ है।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है तितकी राय के ऊपर, तो इसका आंसर हमने बता दिया, आंसर इसका बता दिया हमने ए के झा, है ना। तितकी राय के ऊपर संस्मरण किताब के लिखल हथ, तो तितकी राय के ऊपर में जो संस्मरण लिखा गया है वो कौन सा संस्मरण का नाम क्या है? तो इस संस्मरण को लिखा है जनार्दन गोस्वामी व्यथित ने। जनार्दन गोस्वामी व्यथित ने लिखा है, लेकिन उसका नाम क्या था यहां पे पूछा जा रहा है कि उसका नाम क्या था। तो हमने बताया कि एक तो बताया खोटा खूंटा तितकी राय, खोटा खूंटा तितकी राय, वो जो था वो जीवनी था, ठीक है, वो जीवनी था जिसको किसने लिखा था? तो जीवनी के बारे में हमने बताया था कि सिराजुद्दीन अंसारी सिराज के द्वारा लिखा गया था, है ना, समा ए, वो सिराजुद्दीन अंसारी सिराज के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। खोटा खूंटा तितकी राय और हंसमुख लोक कवि तितकी राय, ये था संस्मरण। हंसमुख लोक कवि तितकी राय, ये था संस्मरण, ठीक ना। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखना, जिसको जनार्दन गोस्वामी व्यथित ने 2001 में लिखा था, और खोटा खूंटा तितकी राय जो जीवनी लिखा गया था ये कब लिखा गया था? तो ये 2012 में लिखा गया था। तो जीवनी 2012 में और संस्मरण 2001 में लिखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तितकी राय कर बाप एक नाम किया है, तो उनके बाप का नाम मोती राय था, यानी इनके पिता का नाम मोती राय था। बता दें कि थोड़ा सा हम बता दें तितकी राय के बारे में, सवाल आपको हो सकता है कि यहाँ पे तीन चार सवाल इनके इनसे संबंधित मिल गया। ये साहित्यकार इसलिए Khortha के महत्वपूर्ण माने जाते हैं ना कि इनकी कोई भी लिखित रचनाएं नहीं है। ये सबसे बड़ी बात है कि साहित्यकार माना जाता है लेकिन इनकी कोई लिखित रचनाएं नहीं है। अब सवाल उठता है ऐसा क्यों, ऐसा क्यों भाई? हम तो किस आधार पे मानते हैं कि वो ए, Khortha के लेखक माने जाते हैं, साहित्यकार माने जाते हैं? तो इनकी मौखिक रचनाएं कई ऐसी रचनाएं हैं जो कि मौखिक रचना है, यानी मुंह से ये सुनाते थे सबको, लेकिन ये लिख नहीं पाए, कहीं पे लिख करके इनका जो है ना लिखित प्रमाण नहीं रहा है। हम अभी बहुत कुछ बोल रहे हैं लेकिन अगर लिख करके कुछ नहीं रखे तो फिर वो लिखित प्रमाण नहीं हुआ, तो लोगों को लगेगा कि वो जानते तो थे, अरे बताते तो थे, लेकिन उनका लिखित जब मिलेगा पढ़ने के लिए तब तो जानेंगे हम लोग। तो इनका लिखित प्रमाण जो नहीं था, लेकिन सिराजुद्दीन अंसारी सिराज ने क्या किया कि जब जीवनी लिख रहे थे इनसे संबंधित खोटा खूंटा तितकी राय जीवनी जब इन्होंने लिखा, तो उसमें क्या है कि कुछ कुछ इनकी जो भी बातें थी जो वो बोलते थे मौखिक रूप में, वो सभी चीज़ों को लिखने का प्रयास जो वो इस जीवनी में इन्होंने जो वो किया है। इस जीवनी साहित्य में जो वो कुछ कुछ चीज़ें लिखने का प्रयास किया है सिराजुद्दीन अंसारी सिराज ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। आंखें गीत कविता संग्रह एक प्रकाशक लागे, तो आंखें गीत कविता संग्रह के प्रकाशक का नाम आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। आंखें गीत श्रीनिवास पांडे की रचना है, 2011 में इसका प्रकाशन हुआ था। 2011 में आंखें गीत पुस्तक का, इसमें इकहत्तर कविताएं हैं और 11 क्षणिकाएं हैं। नारायण महतो इसके जो वो प्रकाशक के रूप में जाना जाता है। इसकी पहली कविता जो वो आज हमारे गीते के देश है और इसकी अंतिम कविता जो वो विधवा है।
तो ये दोनों चीजें आपको याद रखना है। यहाँ से भी सवाल बन सकता है क्योंकि इकहत्तर बहत्तर कविता आपसे पूछने वाला नहीं है एग्जामिनर, डायरेक्टली इसी तरह से सवाल पूछा जाएगा। इसकी अधिकांश कविताओं की शैली जो है वो छायावादी शैली किस्म के, छायावादी शैली में ज़्यादातर कविताएं जो वो लिखी गई है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। खोरठा काठे पैदे खंडी कविता संग्रह एक पहिल कविता हक है। तो खोरठा काठे पैदे खंडी कविता संग्रह एक पहिल कविता हक है, तो वो कौन सा कविता है? तो वो है चनफन मानुस। चनफन मानुस जो वो इस कविता संग्रह का पहला कविता है चनफन मानुस, और अंतिम कविता है वो है डीडी नुनू पापा खाऊ। कुल उन्नीस कविता है, ए के झा जी ने लिखा है इसको, ठीक है। और उन्नीस सौ तिरासी में इसका जो वो प्रकाशन हुआ था पहला प्रकाशन, और दूसरा प्रकाशन दो हज़ार चौदह में, ठीक है। खोरठा काठे गैदे खंडी उन्नीस सौ चौरासी में पहला प्रकाशन हुआ था और दो हज़ार तेरह में दूसरी प्रकाशन हुआ था। ये दोनों चीज़ आपको कंफ्यूज करने लायक होते हैं, इसलिए हम बता दिए दोनों। अगर पैदे खंडी पूछे तो इस तरह का होगा और गैदे खंडी होगा तो इस तरह से होगा। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखने हैं। गद्य रचना जिसमें से गद्य रचना है इसमें, इसमें पद रचना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। वहीं अगर बात किया जाए प्रार्थना और विदाई, ये दो कविता और आपको दिख रहा है, थोड़े इसके बारे में बता दें। प्रार्थना जो है एक मौनी फूल की पहली कविता है प्रार्थना, और विदाई जो है वो इसकी अंतिम कविता है एक मौनी फूल की, जिसको संतोष कुमार महतो ने लिखा है। अजगर नाटक केकर लिखल लागे? अजगर नाटक जो वो किसका द्वारा लिखा गया है? तो अजगर नाटक जो है वो विश्वनाथ दसौंधी राज की रचना है, विश्वनाथ दसौंधी राज जी के द्वारा लिखा गया नाटक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका प्रकाशन कब हुआ था? दो हज़ार चार ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था। दो हज़ार चार में इसका प्रकाशन होता है इस नाटक का। अजगर नाटक काफी ज्यादा चर्चित नाटक माना जाता है। इसके प्रकाशक है बालीडीह खोरठा कमेटी। इसमें कुल अंकों की संख्या कितनी है? तो कुल अंक है इसमें तीन, और कुल इसमें दृश्यों की संख्या कितनी है? तो दृश्य इसमें है सोलह, ठीक है। और अगर बात करें तो पात्र, तो आपने पात्र तो पढ़ा होगा, अघनू लाला, मंगरा, शारदा प्रसाद, जालिम सिंह, बाबा भगत, गोबरा, मथुरा, सुगिया जैसे कई रचनाएं आपने पढ़ा होगा। फुलवा, तेतरा सिंह, बितना, बिजली, ये सभी जो वो इनके पात्र थे, है ना। आगे बढ़ते हैं। अजगर नाटक कर पहिल प्रकाशन बच्छर बतावा। तो अजगर नाटक के पहिल प्रकाशन अभी हमने बताया दो हज़ार चार में इसका पहला प्रकाशन हुआ, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखने, यहां से भी सवाल कई बार पूछे जाते हैं। तो सवाल उठता है कि अजगर नाटक का दूसरा प्रकाशन कब हुआ? दो हज़ार, दूसरा प्रकाशन दो हज़ार बीस में इसका हुआ था। बालीडीह खोरठा कमेटी के द्वारा इसका जो वो प्रकाशक के रूप में माना जाता है। इसमें अंकों की संख्या हमने बताया तीन और सोलह दृश्य हैं, इसमें टोटल सोलह दृश्य हैं। पूरा नाटक अगर नहीं पढ़ा है तो पूरा नाटक का वीडियो आपको कंप्लीट नाटक का थ्योरी, ऑब्जेक्टिव सब कुछ जो है वो प्लेलिस्ट में बना करके डाला हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, वहां पे सब कुछ आपको मिल जाएगा डिटेल में पूरा।
फुलवा कौन नाटक के पात्र लागे? तो फुलवा जो है वो इसी नाटक का पात्र है, अजगर नाटक के ही पात्र है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा, अजगर नाटक के ही पात्र है फुलवा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, अजगर नाटक में कई गो दृश्य है? अजगर नाटक में कई गो दृश्य है? तो अजगर नाटक में 16 गो दृश्य है, अभी हमने बात किया 16 दृश्य इसमें है। और अंकों की संख्या कितनी है? तो अंक इसमें 3 है, 3 अंक में बटा हुआ है, 6 4 6 इस तरह से, एक अंक में 6 है, 4 है, फिर 6 है, इस तरह से अलग अलग बटा हुआ है, 6 4 10 और 6 16, है ना, 3 अंक हो गया, पहला अंक, दूसरा अंक, तीसरा अंक, इस तरह से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं और अगला सवाल देखते हैं। एकर में विशेषण शब्द कौन टा हक है? इनमें से कौन सा जो है वो एक विशेषण शब्द है? लुगा, करिया, लोटा या राज्यपाल? तो लुगा, करिया, लोटा और राज्यपाल, इसमें से जो ऑप्शन बी है करिया जो है ये विशेषणवाची शब्द है। जैसे करिया, गोर, पातर, मोट, नाटा, लंबा, ये सभी जो वो विशेषणवाची शब्द होते हैं, है ना। लुगा क्या है? तो लुगा दो, दो तरह से है, या तो ये जातिवाचक संज्ञा में ले सकते हैं या तो फिर इसे चीज वस्तुवाचक संज्ञा, है ना, इसे चीज वस्तुवाचक संज्ञा में भी इसे आप रख सकते हैं, इसको हम द्रव्यवाचक संज्ञा भी बोलते हैं, है ना, इसे द्रव्यवाचक संज्ञा भी बोलते हैं, इसमें भी रख सकते हैं। लोटा क्या हो जाएगा? तो लोटा ये Khortha का ठेठ शब्द है। और राज्यपाल क्या है? तो राज्यपाल जो है वो जातिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, ठीक ना। किसी व्यक्तिगत राज्यपाल का नाम अगर हम बोलते जैसे रमेश बैस, तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गए। लेकिन बोलते कि राज्यपाल कौन है, तो राज्यपाल जो वो जातिवाचक संज्ञा है। जैसे बोले मुख्यमंत्री तो वो जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन बोले हेमंत सोरेन तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो किसी व्यक्तिगत नाम अगर मिले तो व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी जाति का बोध हो जैसे लड़का, तो लड़का से थोड़ी ना पता चल रहा है कि कौन लड़का, कोई भी लड़का हो सकता है, मंगरा, बुधना, शुक्रा, कोई भी हो सकता है। तो इस तरह से आपको याद रखने हैं। एकर में विशेषण ले संज्ञा बनल शब्द कौन रह गए? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी चिकनौटी। एकर में कर्ता कारक कर विभक्ति ना है गए, इनमें से कौन सा जो है वो कर्ता कारक का विभक्ति नहीं है। अब कर्ता कारक का यहाँ पे आ गया, कारक का दूसरा सवाल है, और कारक में हमने बताया कि कर्ता कारक यानी कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने, तो ने यहाँ पे जो वो हिंदी में प्रयोग होता है, लेकिन हम लोग Khortha में तो ने का प्रयोग नहीं करते हैं। एक होता है शून्य विभक्ति और एक होता है ने, ये दो विभक्ति जो वो खो-, ए, हिंदी में प्रयोग होता है। तो Khortha में कौन कौन होता है? Khortha में शून्य विभक्ति का भी प्रयोग होता है, ऐ का प्रयोग होता है, और इन, इया, या, ये सभी का प्रयोग जो है वो होता है, लेकिन के और रा का इसका प्रयोग नहीं होता है कर्ता कारक के रूप में Khortha में, क्योंकि हम बात यहाँ पे Khortha के आधार पे कर रहे हैं तो उसी के आधार पे हम बात करेंगे। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी इसका उपयोग नहीं होता है, बाकी के सभी विभक्ति का प्रयोग जो वो किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं। जैसे यहाँ पे अगर कुछ एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए, जैसे बोले कि सोहन ने मारा, सोहन ने मारा। तो यहां पे क्या है कि ये तो हिंदी के आधार पे हुआ और ने यहां पे देखो विभक्ति है तो ये कर्ता कारक हो गया। यहां पे कर्ता कौन कारक हो गया? सोहन हो गया कर्ता, ने क्या हो गया? कारक विभक्ति हो गया, मारना तो ये क्रिया हो गया। लेकिन अगर इसको Khortha में लिखें तो क्या लिखेंगे? सोहने मारले, सोहने मारले। अब देखिए यहां पे ऐ विभक्ति आ रहा है, यहां पे लास्ट में ऐ शब्द जुड़ रहा है, है ना, सोहने, तो ऐ यहां पे जुड़ रहा है, तो ये ऐ विभक्ति जो वो Khortha में देखने को मिलता है। तो ये सभी जो वो इन चीजों को आप याद रखेंगे, जब चीजों को आप डिटेल में समझेंगे, एक बार अच्छे से आप समझ लेंगे तो ये कभी आपको दिक्कत नहीं करेगा, कभी आपको परेशान नहीं करेगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि डाह नाटक का पहिल प्रकाशन बछर बतावा। दो डाह नाटक का पहिल प्रकाशन जो हुआ था वो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और इसका दूसरा प्रकाशन दो हज़ार नौ में हुआ था, ठीक ना। ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है। श्रीमती मूर्ति देवी भेंडरा नावाडी बोकारो इसका जो वो प्रकाशक के रूप में माना जाता है। दो हज़ार नौ नहीं दो हज़ार दस कई जगह पे आपको दो हज़ार दस मिलेगा, है ना। दो हज़ार नौ नहीं दो हज़ार दस कई जगह पे मिलता है डाह नाटक का दूसरा प्रकाशन। और तीसरा प्रकाशन दो हज़ार उन्नीस में भी आया है इसका दूसरा प्र, तीसरा प्रकाशन दो हज़ार उन्नीस, यहाँ पे दो हज़ार नौ नहीं दो हज़ार उन्नीस होगा, ये तीसरा प्रकाशन है। और दूसरा जो है वो दो हज़ार दस में है, ठीक ना। डाह नाटक को लिखा किसने? सुकुमार के द्वारा लिखा गया है। शिवनाथ परमाणिक ने इसकी भूमिका लिखी है, ठीक ना। बाकी की चीजें आपको सब कुछ पात्र पता है, विवेक, शेखर, जग्गा, विराट, सेठ रेवती प्रसाद, ध्रुव सिंह, गुप्ता जी, बख्शी जी, रचना, भावना, ये सभी चीजें पात्र तो आपको याद होगा, तो पूरा नाटक आप अपडेट हो गए होंगे कि कौन से नाटक की हम बात कर रहे हैं। डाह नाटक और प्रकाशक के नाम बताबा तो कुंती देवी भेंडरा नावाडी बोकारो, अभी हमने बात किया इसके बारे में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चाबी काठी नाटक के भूमिका लेखक के लिखलत, तो चाबी काठी नाटक की भूमिका किसने लिखा है? चाबी काठी नाटक की बात किया जा रहा है, लेखक कौन है? श्रीनिवास पानुरी हैं। तो इसकी भूमिका लेखक कौन है? गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी ने लिखा है इसकी भूमिका। लेखक इसके श्रीनिवास पानुरी हैं। इसके बेटे अर्जुन पानुरी इनमें सहयोग करते हैं इसका प्रकाशन में, क्योंकि दरअसल चाबी काठी नाटक जो है ना, इसको लिख बहुत पहले गया था, लिखा गया था, रचना तो बहुत पहले हो गया था, लेखन दो उन्नीस सौ अस्सी से पूर्व में ही लिखा गया था ये नाटक, लेकिन इसका जो प्रकाशन आता है वो प्रकाशन कब आया? तो प्रकाशन दो हज़ार छह ईस्वी में आता है, जबकि श्रीनिवास पानुरी का निधन तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में ही हो गया था। तो उनके पुत्र जो थे अर्जुन पानुरी, पानुरी और भी कई ऐसे इसमें लोग जुड़े होते हैं जिनके सहायता से, जिनके योगदान से जो वो यह नाटक जो वो प्रकाशित हो पाता है, ठीक ना। चाबी काठी नाटक के बारे में अगर बात किया जाए तो दो हज़ार छह में इसका प्रकाशन हुआ था। प्रकाशक बालीडीह Khortha कमेटी बोकारो था, संपादक इसके गिरधारी गोस्वामी थे, भूमिका लेखक भी गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी ही थे। इसमें अंकों की संख्या एक है और इसमें दृश्यों की संख्या 20 है। इसमें 20 दृश्य है। एकांकी रूप का यह नाटक है, एकांकी नाटक है, है ना, क्योंकि केवल इसमें एक, एक ही अंक है। जिसमें एक अंक होता है वो एकांकी नाटक कहलाता है, ठीक ना, और जिसमें एक से अधिक अंक होगा वो बहु एकांकी कहलाता है। यहां तक क्लियर हो गया। अब आगे बात करते हैं। इसके बाद अगर बात किया जाए तो इसमें कुछ पात्र के बारे में अगर बता दें तो शंभू, कालूराम, उसके बाद ए, सुहागी, सोमरी, चुटरी माई और कर्मी, ये कुछ पॉपुलर कैरेक्टर हैं जो कि इस नाटक के पॉपुलर कैरेक्टर हैं। इनके बारे में भी आपको याद रखने हैं, यहाँ से भी सवाल पूछा जाता है। साथ ही साथ एक, एक दो चीज और पूछा जाता है, जो ये विनोद रवानी थे, विनोद रवानी ये कौन थे, तो यहां से भी सवाल पूछा जाता है। तो इस तरह के सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि केवल सीधा सिर्फ आपको नाटक, नाटक के लेखक पूछ दिया और आप बता करके निकल गए, ऐसा नहीं है। आपको इससे अंदर भी सवाल पूछा जा सकता है। तो विनोद रवानी जो थे, लेखक परिचय इन्होंने लिखा था। लेखक का जो परिचय था वो विनोद रवानी के द्वारा लिखा गया था। जबकि एक और पूछा जाता है रामलीला रवानी, तो उन्होंने जो वो आर्थिक सहयोग दिया था इस नाटक को तैयार करने के लिए। उन्होंने जो वो नाटक शब्द, ए, नाट, ए, नाटक का जो तैयार करने में जो आर्थिक सहयोग होता है, खर्च जो आता है, उनमें रामलीला रवानी ने भूमिका निभाई थी। जबकि दो शब्द लिखवैया जो वो अर्जुन पानुरी थे, जो कि श्रीनिवास पानुरी के पुत्र हैं। ये चीजें आपको याद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल की ओर आते हैं। चाबी काठी नाटक के कई गो दृश्य आयल है। चाबी काठी नाटक में कई गो दृश्य आयल है, तो दृश्य तो इसमें 20 आया है। टोटल 20 दृश्य के बारे में दिखाया गया है, लेकिन इसमें अंकों की संख्या केवल एक है, क्योंकि यह एक एकांकी नाटक है, एकांकी स्वरूप का यह नाटक है, इसलिए इसमें केवल एक ही अंक है, एक अंक है इसमें और 20 दृश्य हैं। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है। शंभू कौन नाटक कर पात्र लागे? शंभू जो वो किस नाटक के पात्र है? तो यह जो वो चाबी काठी नाटक के पात्र हैं। उद्भासल कर्ण नाटक कौन बच्छर रचना करल गेल हले? उद्भासल कर्ण नाटक की अगर बात किया जाए तो रचना तो उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में कर लिया गया था। रचना उन्नीस सौ तिरसठ में कर लिया गया था। किसकी रचना है भाई? श्रीनिवास पानुरी की है। श्रीनिवास पानुरी की है। तो उन्होंने किताब में, कॉपी में मान लेते हैं, कॉपी या नोट्स में कहीं भी डायरी में लिख करके हमने रख दिया एक नाटक, लेकिन उसको जब तक हम पब्लिक के बीच में नहीं लाएंगे तब तक कैसे पता चलेगा कि वो नाटक है। सो हम अपने घर में बहुत कुछ लिख करके रख लिए khortha के बारे में, लेकिन हम लोगों तक पहुंचाए ही नहीं, तो लोग कैसे जानेंगे कि वो लिखा गया है। जब हम उसका प्रकाशन मार्केट में लाएंगे, उसका प्रकाशन आएगा, तो लोगों को पता चलेगा कि हाँ भाई ये नाटक है, ये कहानी है, ये कविता है, या तो और जो भी रचनाएं हैं।
तो श्रीनिवास पानुरी ने उन्नीस में ही इस नाटक को लिख करके रख दिया था, लेकिन उसका जो प्रकाशन जो मार्केट में आता है वो प्रकाशन 2012 ईस्वी में आया। कब? 2012 ईस्वी में इसका पहला प्रकाशन किया गया, ठीक ना। इसके प्रकाशक कौन थे? तो प्रकाशक इसका था नारायण महतो, श्री नारायण महतो, जो कि ज़्यादातर श्रीनिवास पानुरी की रचना का प्रकाशक यही माने जाते हैं, है ना। लेकिन फिर भी कुछ कुछ जरूरी नहीं, जैसे चाबी काठी नाटक के प्रकाशक अगर पूछा जाए तो बालीडीह Khortha कमेटी है, तो जरूरी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर जो है वो इनको देखने को मिलता है। जैसे आंखी गीत, उसके भी प्रकाशक नारायण महतो माने जाते हैं, नारायण महतो नहीं उसके उस पुस्तक के भी प्रकाशक थे। तो इस तरह से इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। और भी कुछ यहाँ से अगर सवाल पूछा जाए कि और क्या-क्या सवाल यहाँ से बन सकता है, तो बता दें कि इनके बारे में हो सकता है कि अंकों से पूछा जा सकता है कि इसमें कितना अंक है, तो अंक इसमें एक है, अंक इसमें कितना है, एक है। दृश्य कितना है, तो दृश्य इसमें जो वो ग्यारह दृश्य हैं, कुल ग्यारह दृश्य है उद्भासल कर्ण में। इसमें कुंती, द्रोण, कुल मिलाकर के या महा उद्भासल कर्ण अगर बात किया जाए तो महाभारत में ही बेस बेस या नाटक को दर्शाया गया है, जिसमें से कर्ण, उद्भासल का अर्थ होता है उपेक्षित कर्ण, है ना। तो कर्ण के ऊपर ही ज्यादा ज्यादा ये आधारित नाटक है, जिसमें से सुयस और अपयस ये दो ब्राह्मण पात्र हैं, और सोनी और मीरा ये दो ऐसे पात्र हैं जो कि परशुराम के आश्रम में ये रहने वाली बालिका थी, सोनी और मीरा, जो कि एक ये दो नया कैरेक्टर यहाँ पे दिखाया गया है, सोनी और मीरा, ठीक ना। ये दोनों नाम भी आपको ध्यान रखने हैं। अगला सवाल देखते हैं, उद्भासल कर नाटक में कौन दो गो नवा पात्र आयल है? तो इसके बारे में अभी हमने बात किया, सोनी और मीरा ये दो नया पात्र हैं जो कि परशुराम के आश्रम में रहते थे। जब वहां पे इन दोनों ने जो वो कर्ण को जब देखते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होते हैं, दोनों काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती है कर्ण को देख करके, क्योंकि कर्ण जो वो तेजस्वी के रूप में इनका पूरा चेहरा ही चमकता था, क्योंकि इनके चेहरे पे ही चमक था एक अलग किस्म का, क्योंकि एक बड़े योद्धा के रूप में माने भी जाते हैं, इसलिए आगे बढ़ते हैं। उद्भासल कर नाटक कर पहिल मंचन ककर निर्देशन में भेल हले। अब सवाल देखिए घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, जरूरी नहीं कि केवल आपको पूछ दे कि किसके द्वारा किया गया था, यह भी सवाल बनता है। तो उद्भासल कर नाटक कर पहिल मंचन ककर निर्देशन में भेल हले, तो किसके निर्देशन में हुआ था ये सवाल अगर पूछा जाए तो ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये चीजें आपको ध्यान रखना है। तो पहला मंचन जो हुआ था वो बरवा अड्डा धनबाद में हुआ था, नारायण महतो के निर्देशन में यह जो वो नाटक किया गया था मंचन पहले बार। लेखन वर्ष हमने बता दिया उन्नीस में हुआ था, श्रीनिवास पानुरी के द्वारा लिखा गया था, भूमिका नारायण महतो ने लिखा है इस पुस्तक की, इस नाटक की। सर्वाधिकार जो वो अर्जुन पानुरी के पास है, है ना, अर्जुन पानुरी जो कि सर्वाधिकार के रूप में अगर बात किया जाए। प्रकाशन 2012 में प्रथम संस्करण आया था। नारायण महतो इसके प्रकाशक के रूप में माने जाते हैं। इसमें अंकों की संख्या एक है, दृश्यों की संख्या ग्यारह है। यहां तक क्लियर हो गया। उद्भासल कर्ण का अर्थ होता है उपेक्षित कर्ण या तिरस्कृत कर्ण। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हम किताब पढ़ पढ़तो वाक्य के शुद्ध रूप बतावा। तो यहाँ पे हम किताब पढ़तो वाक्य को अगर शुद्ध करेंगे तो क्या होगा इसका? तो हम हमें किताब पढ़ब, हमें किताब पढ़ब, यहाँ पे बिंदु भी ले सकते हैं, हमें किताब पढ़ब, इसका जो वो शुद्ध रूप हो जाएगा। चलिए, बिरसा अपन खेते हार नारल हो, ई वाक्य के शुद्ध करा। तो बिरसा अपन खेते हार नारल है, हतै ना, नारल है, ठीक ना। तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि ह क ल त न ई वर्ण के मेल से बनल Khortha शब्द के छांटा। तो ये सभी वर्ण हैं, ये सभी क्या है? वर्ण है। यहां से ये सभी क्या है? ये सभी शब्द हैं। तो आपको बताना कि इनमें से जोड़ करके एक Khortha शब्द कौन सा तैयार किया गया है। कहतली नहीं, यहाँ पे न भी है ई भी है, तो ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कहतलैन। देखिए क यहाँ पे है, ह यहाँ पे है, त यहाँ पे है, ल ई न, कहतलैन, कहतलैन है ना, यानी बोलते, जिसका अर्थ होता है। ई उ ज ये कुछ वर्ण लिखा हुआ है और मात्रा इसे बना हुआ शब्द खांटी Khortha शब्द आपको बताना कि इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, देख लेते हैं, देख ले, और यहां से आपको जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जैतलियो, जैतलियो, ठीक है। तो इसमें से सारा वर्ण का उपयोग जो वो यहाँ पे कर लिया गया इस शब्द में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। Khortha पहेली के की कहल जाए? Khortha में पहेली को किस नाम से जाना जाता है? तो पहेली को जान कहनी या तो फिर बुझवल भी कहा जाता है, ठीक है। आहना किसको बोलते हैं? आहना जो वो मुहावरा को बोलते हैं, आहना जो है वो मुहावरा को बोलते हैं। अब दो सवाल और भी बन रहा होगा, तो ये हियाली किसको बोलते हैं? एक शब्द आता है हियाली और एक शब्द आता है फांकी, ये दोनों शब्द क्या है भाई? तो हियाली जो आसान पहेलियां होती है ना उसको हियाली कहा जाता है, और जो कठिन पहेली होता है उसे फांकी कहा जाता है। यहां तक क्लियर हो गया। तो पटतेर किसको बोलते हैं? तो लोकोक्ति को जो वो पटतेर बोला जाता है। कई बार पटतेर शब्द का प्रयोग जो वो उदाहरण के रूप में भी किया जाता है। तो इन चीजों को आपको ध्यान रखने हैं। अगला सवाल है कि पनिया बड़ी कनकन है, ये वाक्य कनकन शब्द एक अर्थ बतावा। तो कनकन मतलब होता है ठंडा, है क्या? तातल और हेमाल, यहाँ पे दो शब्द का और भी, ये दो शब्द का भी प्रयोग होता है, तातल और हेमाल। तो हेमाल का अर्थ भी होता है जो वो ठंडा ही होता है, और तातल का अर्थ होता है गर्म, ठीक ना। तो ये भी दो याद रखेंगे, हेमाल, कनकन, ये सभी जो वो ठंडा के लिए ही प्रयोग किया जाता है। हमर बात सुन के ऊ खिसरे लागल, ये वाक्य खिसरे लागल के शब्द एक सही अर्थ की होते? तो खिसरे लागल मतलब हंसना, कि ज्यादा खिसर मत, दांत निकाल के, यानी हंसे।
अगला सवाल है, इन प्रत्यय के कौन शब्द एक बहुवचन बने पा रहे? इन प्रत्यय से इनमें से कौन सा शब्द एक बहुवचन बने पा रहे, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बाछी। तो बछियन, यहाँ पे ऐन प्रत्यय का प्रयोग होगा। हालांकि ऐन प्रत्यय, यहाँ पे ऐन प्रत्यय जोड़ रहा है और ऐन प्रत्यय जोड़ करके यहाँ पे इन नहीं होगा, यहाँ पे ऐन होगा, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, ऐन प्रत्यय होगा, ठीक ना। काड़ा, इसको जब हम बहुवचन बनाएंगे ना तो इसमें वैन प्रत्यय जोड़ना पड़ेगा और वैन प्रत्यय जोड़ देंगे तब क्या हो जाएगा, कड़वैन हो जाएगा, कड़वैन, ठीक है। राजा, तो राजा में भी वैन प्रत्यय जोड़ेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा, रजवैन, रजवैन। गरु, इसमें भी जो वो क्या जोड़ेंगे, वैन प्रत्यय जोड़ेंगे, वैन प्रत्यय, तो क्या हो जाएगा, गरुवैन, गरुवैन। और ये हो गया बछियन, बछियन, ठीक है। लेकिन एक चीज आपने ध्यान दिया यहां पे, अगर इस बहुवचन के ने देखें तो एक चीज आपने ध्यान दिया, देखिए यहां पे आ का उच्चारण हो रहा है और जब इसमें वैन प्रत्यय जोड़ दिए तो कड़वन, यहां पे सिर्फ अ बच गया। अगर आप इसको गहराई से अगर समझ पा रहे होंगे तो इन चीजों को समझ पाएंगे, नहीं तो आसान तो नहीं है, चीजें आसान नहीं है समझना। देखिए काड़ा तो आ, और देखिए कड़वन तो कड़, यहाँ पे देखिए अ का उच्चारण सिर्फ यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पे कई बार होता है कि जब उसमें प्रत्यय जोड़ते हैं ना तो बड़ा आ से वो छोटा आ में बदल जाता है। ठीक उसी प्रकार से देखिए राजा, तो यहाँ पे भी आ है, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, रजवैन, तो देखिए यहाँ पे अ का आ गया। ठीक उसी प्रकार से बाछी, जहां पे बड़ा ई हो, जहां पे बड़ा ई हो वो बदल करके जब इसमें प्रत्यय जोड़ते हैं तो वो छोटा ई में आ जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए दीर्घ ई है बाछी में यहाँ पे, लेकिन बछियन जब हम इसको लिखते हैं तो बछियन इस तरह से लिखते हैं, यानी यहाँ पे छोटा ई आ गया, यानी ह्रस्व ई आ गया, जबकि यहाँ पे क्या है, दीर्घ ई है। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखने, ये थोड़ा डिटेल में हमने बताने का प्रयास किया ताकि आपको इन चीजों को एग्जामिनेशन में आप कंफ्यूज नहीं करेंगे। ऐसा सवाल आएगा तो आप आसानी से हल कर दें, बिल्कुल भी एकदम ए, बिना डरे हुए, बिना संकोच किए हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ई प्रत्यय लगाए के कौन शब्द एक स्त्रीलिंग बने पा रहे हैं। यहाँ पे ई शब्द प्रत्यय बना करके लगा करके कौन सा स्त्रीलिंग बना सकते हैं, तो बाछा को ई जोड़ देंगे तो बाछी हो जाएगा, है ना, ये बाछी हो गया। काना को कानी बोल सकते हैं, छौड़ा के छौड़ी बोल सकते हैं, छौड़ी। तो ये सभी चीजें, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी जो वो हम इसको बना करके स्त्रीलिंग रूप बना सकते हैं, ठीक ना। खाटी के उनार्थक संज्ञा की आता है, तो खाटी के खैटली हो जाएगा, खाटी का क्या हो जाएगा, खैटली हो जाएगा, आंसर डी हो जाएगा इसका। खांची के उनार्थक शब्द क्या हो जाएगा, खांची का खैंचली हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उनार्थक संज्ञा, क्या उनार्थक संज्ञा होता है, जब हम संज्ञा पढ़ेंगे तो वहां पे डिटेल में देखेंगे इन चीजों को।
और संज्ञा पर वीडियो बना भी है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख भी सकते हैं, वहां पे सब कुछ समझ में आएगा। गरु के बहुवचन की हते, तो गरु का बहुवचन क्या होगा? तो गरु का बहुवचन क्या हो जाएगा? हमने पहले बोला कि जहां पे आपको अमिया आ दिखे और जहां पे आपको ऊ दिखे, चाहे वो ह्रस्व ऊ हो या दीर्घ ऊ हो, ये दोनों चीजें जहां दिखे वहां पे आपको वइन प्रत्यय जोड़ेंगे तो वो बहुवचन के रूप में बन जाएगा। ठीक है, जैसे काड़ा तो कड़वन वइन प्रत्यय जुड़ेगा, घोड़ा घोड़वन तो वइन प्रत्यय जुड़ेगा। कोई भी एग्जाम्पल आप ले लीजिए, छोड़ा छोड़वन तो वहां पे वइन प्रत्यय शब्द का प्रयोग होगा। लेकिन जहां पे आप देखें ई, जहां पे दिखें ई, तो वहां पे आपको ऐन प्रत्यय जोड़ देना है। वहां पे ऐन प्रत्यय जोड़ देंगे तो वो बहुवचन हो जाएगा। जैसे बाछी से बछियन, ठीक है, और भी और भी कोई भी ले लीजिए, हाथी से हाथियन, हाथी से हथियन, बाछी से बछियन, ठीक है। तो जो भी एग्जाम्पल जहां पे ई उच्चारण हो लास्ट में तो वहां पे ऐन प्रत्यय जोड़ें। जहां पे आ और उ दिखे अंत में, ये उच्चारण दिखे अंत में, तो वहां पे आपको वइन प्रत्यय जोड़ देना है। आपको बहुवचन बनाने में कभी दिक्कत नहीं होगा। कुछ कुछ रेयर में अब वैसा कोई एक दो अपवाद होगा तो उसको आप नहीं दिमाग लगाएंगे। एक दो अपवाद तो हर जगह होते हैं, लेकिन ज्यादातर जो आपको मिलेंगे वो इसी किस्म के मिलेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। छगरी के सही बहुवचन की हते, तो अभी हमने देखा क्या, छगरी, छगरी में क्या है, दीर्घ ई है, तो इसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऐन प्रत्यय हमको जोड़ना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, छ ग, देखिए यहाँ पे दीर्घ ई है लेकिन ये बदल करके क्या हो जाएगा, ह्रस्व ई में बदल जाएगा, ऐन, छगरियन। कहाँ पे है देख लीजिए, आंसर लगा दीजिए, डी में है तो डी में हो गया आंसर इसका। बाघ बहुवचन हक है, बाघ के बहुवचन क्या होगा? देखिए बाघैन नहीं होगा, बाघिन ये तो स्त्रीलिंग बता रहा है भाई, स्त्रीलिंग हमको थोड़ी ना पूछा जा रहा है, हमको तो बहुवचन पूछा जा रहा है। कई लोग कंफ्यूजन होकर के पहले ऑप्शन, अगर पहले ऑप्शन में दे देगा ना ऊपर में, सबसे ऊपर में, तो पहले तो यही मार के निकल जाएंगे कितना कोई कि बाघिन हो जाएगा। लेकिन हमको स्त्रीलिंग नहीं पूछ रहा है, हमको बहुवचन पूछ रहा है, तो बहुवचन में क्या हो जाएगा, बाघ का बघवन हो जाएगा। ठीक है, बघवन। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐन प्रत्यय में से कौन शब्द एक बहुवचन बनते हैं, तो ऐन प्रत्यय से कौन शब्द का जो है वो बहुवचन बनेगा। अब देखिए साधु, यहाँ पे ऊ दिख रहा है तो ऐन प्रत्यय जुड़ेगा क्या? नहीं, यहाँ पे वैन प्रत्यय जुड़ेगा। घोड़ा, यहाँ पे आ है तो क्या यहाँ पे जुड़ेगा? यहाँ पे भी नहीं जुड़ेगा क्योंकि यहाँ पे वैन प्रत्यय जुड़ेगा। गधा, यहाँ पे भी आ है, यहाँ पे भी जुड़ेगा? नहीं, यहाँ पे भी वैन प्रत्यय जुड़ेगा। गधवैन, घोड़वैन, सधुवैन, इस तरह से होगा। लेकिन देखिए यहाँ पे ई है तो यहाँ पे क्या होगा, आसानी से ऐन प्रत्यय जोड़ देंगे, हथियन हो जाएगा। इसको अगर लिखना हो तो क्या हो जाएगा, दीर्घ ही था, यहाँ पे ह्रस्व ई हो जाएगा।
ऐन जोड़ देंगे, ऊपर में बिंदु दे सकते हैं, है ना, हथियन हो जाएगा। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं या हथियन भी लिख सकते हैं। हाथी नहीं होता है, हाथी ही होता है, ठीक ना, हाथी होता है ना कि हाथी। हम लोग Khortha में बोलते हैं हाथी, लेकिन हाथी, ठीक। चलिए कोई बात नहीं। मास्टर गुला पढ़वे लागल हथिन, ये वाक्य गुला कैसन शब्द लागे? तो गुला जो है वो यहाँ पे गुला, गुलिन, गुलैन, ये यहाँ पे भी ये बहुवचन वाची बहुवचन शब्द हैं, है ना। ये क्या है? बहुवचनवाची शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है? मास्टर गुला तो मास्टर सब, है ना, बोलते हैं कि मास्टर सब पढ़ा रहे हैं, पढ़वे लागल हथिन यानी शिक्षक सब पढ़ा रहे हैं, तो यहाँ पे सब का प्रयोग होता है। तो गुला मतलब क्या हो गया? बहुवचन हो गया, एक वचन से ज्यादा। जहां पे एक का प्रयोग हो एक वचन, एक से अधिक हो तो बहुवचन। ई टीन के कोठ में धैर दी, एकर में टीन, ई टीन, एकर में ई टीन, है ना, ई टीन कैसन शब्द लागे? तो ईटीन यहाँ पे कई लोगों को लग रहा होगा यहाँ टीन, टीना बात कर रहा है, नहीं टीना का बात नहीं कर रहा है भाई। ईटीन मतलब ये सब, ईटीन मतलब ये सब, ये सभी, ई सब। तो ये सब यहाँ पे क्या है? ये बहुवचनवाची शब्द हैं, बहुवचन शब्द है। तो लो चीज़ों को आपको अच्छे से पहले समझना होगा, उसके बाद उसका आंसर करना पड़ेगा, नहीं तो कई ऐसे चीज़ होते हैं कि जो कि जानते हुए भी आप गलती करके बैठ जाएंगे और सब तहस नहस करके बैठ जाएंगे। जहाँ पे आपको ज़्यादा स्कोरिंग करना है, ये आपका ऐसा पार्ट है जहाँ पे आपको 90 प्लस स्कोरिंग कर सकते हैं अगर आप ध्यान से पढ़े होंगे, अच्छे से आप मेहनत करे होंगे। अभी भी अगर आप अच्छे से जान लगा करके अगर आप पढ़ लेंगे दो महीना, तो यकीन मानिए कि आप 90 प्लस स्कोर इसमें करेंगे। Khortha में 95 भी आप स्कोर कर सकते हैं, ऐसा ये स्कोरिंग पेपर है। लेकिन डिपेंड करता है कि आप कितने ध्यान से इन चीज़ों को आपने पढ़ा हो और कितने ध्यान से इन चीज़ों को रख पाते हैं अपने मन ध्यान में, दिमाग में। तेली, नौवा और कुम्हार के स्त्रीलिंग की हवे? तो तेली का तेलिन, नौवाइन और कुम्हारिन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। फदराहा का स्त्रीलिंग क्यों होते? फदराही हो जाएगा इसका, क्योंकि फदराहा जहां पे आ हो उसको ई कर देंगे, है ना, तो फदराही हो जाएगा। यहाँ पे स्त्रीलिंग का बात कर रहा है, घोड़ा का घोड़, इस तरह से हो जाएगा। सुगना के स्त्रीलिंग की होता है? सुगना के सुगनी हो जाएगा, तो सुगनी कहाँ पे? ऑप्शन बी में है। बल्कि के खोरठाएं कौन शब्द आबो है? बल्कि के जगह पे Khortha में किस शब्द का प्रयोग होता है? तो बल्कि के जगह पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे बिचकुन शब्द का प्रयोग करते हैं। बल्कि के जगह पे बिचकुन शब्द का प्रयोग करते हैं। कई लोगों को थोड़ा अजीब लगेगा। मकिन किसके लिए जगह पे प्रयोग करते हैं? लेकिन। जहां पे हिंदी में हम लेकिन लिखते हैं, वहां पे Khortha में मकिन शब्द का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो कई जगह पे आप कुछ चीजों पढ़े, चीज को पढ़ेंगे, जैसे ए के झा जी की रचना जब पढ़ेंगे तो झा जी की रचनाओं में लेकिन आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि लेकिन ये अशुद्ध है। Khortha में आपको मकीन शब्द का ही प्रयोग होता है।
तो कई लोग इसको मालकिन मालकिन भी पढ़ करके आगे बढ़ गए, तो मालकिन नहीं होता है, ये मकीन शब्द होता है, ठीक ना, ये लेकिन के जगह प्रयोग होता है। अब मेंतुक, ये परंतु, परंतु के जगह पे मेंतु का प्रयोग होता है। और सैले यानी इसलिए, इसलिए के जगह पे सैले होता है, ठीक ना, इसलिए के जगह पे सैले का प्रयोग होता है, परंतु के जगह पे मेंतुक, लेकिन के जगह पे मकीन और बल्कि के जगह पे बिचकुन शब्द का प्रयोग होता है। Khortha में ये शब्द भी आपको याद रखने हैं, आसानी से चीजों को समझ पाएंगे। टोपरा के उल्टा की है? टोपरा के डाबर, टोपरा मतलब छोट खेत और डाबर मतलब बड़ खेत। टोपरा हो गया यानी खेचा खेची छोट छोट खेत, और डाबर ये बड़ा खेत हो गया, है ना, बड़ा खेत हो गया, इतना बड़ा खेत हो गया। और ये टोपरा टोपरी ढेबरा ढेबरी खेत है छोटे जो है ओकरा टोपरा बोल जाए है। और डाबर मतलब बड़ा खेत हो गया जहाँ पे ट्रैक्टर लगतो और यहाँ पे हर से जोतिल होतो, छोट छोट रहतो। तो सियान के उल्टा अर्थ वाला शब्द की लागे? तो सियान के उल्टा बोलो थे कि बड़ी बड़ी मन सयाना हो, मतलब ये बहुत चालाक हो, तो इसका उल्टा क्या आ जाएगा? बोका। लेकिन एक होता है सयान, है ना, सयान मतलब होता है जवान, एक जवान का, जवान को सयान भी बोलते हैं, बोलते हैं कि ये अब सयान हो गए, शादी कर दी। तो इसका उल्टा अगर सयान का उल्टा निकालना होता तो गीदर करते, है ना, गीदर या चेंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जोखा शब्द एक सही अर्थ बतावा। जोखा मतलब क्या होता है? तो जोखा का एक शब्द तो अर्थ होता है नापना, कि जोखा तो कतना कतना होता है, और एक सही होता है जोखा का अर्थ होता है सही मौका, कि हाँ अबरी जोखा हमरा लागल है। नहीं होता है कई बार कि अगर आपको एक गलती कोई पकड़ लिए तो बोलता है कि अबरी तो जोखा लागल है ओकरा पैर खींचे के और ओकरा गरियावे के या बोले के, तो कुछ भी बोलते हैं ना कि जोखा लगल है अबरी, यानी अबर मौका जो वो मिला है। तो ये दो शब्द होता है, इसका दो अर्थ होता है, एक तो होता है नापना और एक दूसरा होता है मौका, सही मौका या अवसर। अगला सवाल है कि अजवायर शब्द एक हिंदी माने की हते? अजवायर का सही अर्थ होता है खाली या तो फिर फुर्सत। अगला सवाल है कि जगतू घर पहुंच गेल हता, ई कौन कालेक वाक्य लगे? जगतू घर पहुंच गेल हता। अब यहां पे देखिए ये भी क्या है, <coughs> हेतु हेतु मत भूतकाल, यानी जगतू घर पहुंच गेल हता, एक अनुमान है कि लगभग पहुंचने वाला ही होगा, लगभग अब पहुंच गया होगा, यानी हेतु हेतु मद भूतकाल। अगला सवाल है करीम कायल रांची जाए पारे, तो ये वाक्य काल कर काल के तय करा। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा काल होगा। अब देखिए यहाँ पे पहला तो जाए पारे, तो यहाँ पे एक संभावना बन रहा है, ये क्लियर नहीं है कि जा, जाएगा कि नहीं जाएगा, सो तो एक संभावना है। और क्या बात किया जा रहा है, भविष्य की बात की जा रही है, कल की बात कर रहा है, तो कल क्या पता जाएगा कि नहीं जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, संभाव्य भविष्यत काल। आंसर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ई हिसाबटा सोहराय नाय बनवे पारते, ई वाक्य के कर्मवाच्य यानी कर्मवाच्य में की हते। जैसे ई हिसाबटा सोहराय, सोहराय नाय बनवे पारते। जैसे बोलते हैं कि एगो मैथ के हिसाब बनाओ, दादा सब बोलते हैं कि चल एगो हिसाब दियो तोरा, पांच गो, पांच गो छगरी, पांच गो काड़ा, तीन गो भैंस हलती, पांच गो मुर्गी हले, इस तरह करके सवाल बन-, बोलते हैं ना कि हिसाब चल बनाओ। तो इसको बोला जा रहा है कि ई हिसाबटा सोहराय नाय बनवे पारते, एकरा बदलना है कर्मवाच्य में। वाच्य अगर आपने पढ़ा होगा तो चीजों को समझ पाएंगे, नहीं तो फिर अंदाजे कोई लगा दीजिएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, ऑप्शन ए, यानी सोहराय ई हिसाबटा ना, सोहराय से ई हिसाबटा नाय बनते। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, हेठे लिखल कौन प्रयोगटा सही हके छांटा, तो इनमें से कौन सा प्रयोग जो वो सही किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तोरा हमें एगो कलम देबो, यानी ऑप्शन डी इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। ई किताबवा तोर, तोर के देले, तो तोरा के देले, ई किताबवा तोरा के देले, तो ये, ये भी गलत है। तोर घरे आयल है, तोर घरे आयल है, तोहर घरे आयल है, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पे प्रयोगटा सही है तो यहाँ पे सही जो हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। बाकी चीजें आप देख लीजिएगा, पीडीएफ जो वो टेलीग्राम में डाल देंगे, वहां से आप सभी चीजों को आसानी से एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिएगा। सही वाक्य के छांटा, इनमें से सही वाक्य को आपको छांटना है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऊ हमरा डहर देखवल हलत, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। मध्यम पुरुष एक वचन के आदर सूचक सर्वनाम की हते। अब देखिए मध्यम पुरुष, अब देखिए जब आप पुरुषवाचक सर्वनाम पढ़ेंगे ना, जब आप पुरुषवाचक सर्वनाम पढ़ेंगे, पुरुषवाचक सर्वनाम, सर्वनाम के जो भी भेद हैं तो ये तो आपने पढ़ा होगा। वहां पे जब आप पढ़ेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम तो यहाँ पे तीन भागों में ये बटा हुआ है, प्रथम पुरुष, मध्य पुरुष या मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। प्रथम पुरुष को क्या बोलते हैं, इसको उत्तम पुरुष भी बोला जाता है, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। प्रथम पुरुष में क्या आता है, हाम या हामिन, हाम या हामिन। मध्यम में क्या आता है, तोय, तोय या तो फिर तोहिन, तोय या तोहिन। और अन्य पुरुष में क्या आता है, ऊ या ओखिन, ऊ या ओखिन। तो ये तीनों चीज आप देख लीजिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग। अब जैसे यहां पे बोला जा रहा है कि मध्यम पुरुष एक वचन के आदर सूचक, तो तोय तो हो गया एक वचन, तोहिन हो गया बहुवचन, हाम हो गया एक वचन, हामिन हो गया बहुवचन, ऊ हो गया एक वचन, ओखिन हो गया बहुवचन। अब मध्यम पुरुष में पुरुष एक वचन तो मध्यम में तोय हो गया। और तोय के अगर आदर सूचक बोलना, थोड़ा आदर के साथ बोलना हो, तोय बोले तोय की कर रही, तो लगेगा अरे बड़ा है तुमसे, थोड़ा सा इज्जत के साथ आदर के साथ बोलो, तो तोहें की करो है, तो देखिए थोड़ा सा अलग हो गया, बोलने का तरीका बदल गया, थोड़ा आदर के साथ बात कर रहे हैं, तो वहां पे क्या हो जाएगा, तोहें की करह, तो तोहें हो जाएगा। तोहिन तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बहुवचन है इसलिए ये तो होगा नहीं। तोहें क्या हो जाएगा, तोहें तो थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, ये आदर सूचक नहीं लग रहा है। हामिन तो ये क्या हो जाएगा, ये प्रथम पुरुष का बहुवचन हो गया, तो ये भी नहीं होगा। चलिए, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तोहें, तोहें हो जाएगा इसका सही आंसर। गोंठ शब्द की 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 माने हवा है, गोंठ शब्द के माने की की हवा है, तो गोंठ के मतलब एक हुआ है गरु छगरी समूह, जैसे बोलते हैं कि जो गैन के गोठवारी हम छोड़ा, तो गोठवार यानी जहां पे एक जगह समूह पूरा बना होता है, जहां पे गाय बकरी जो है वो इकट्ठा होता है। और दूसरा होता है कि गोंठ पहला मेराय दी, जैसे बोलते हैं घर में कितना चा, कितना चावल दे दे, तो गोंठ पहला, तो बोलते हैं कि गोंठ पहला दे दी, गोंठ पहला। तो यहाँ पे गोंठ पहला का अर्थ क्या होता है, तो गोंठ पहला यहाँ पे होता है चार भाग में तीन भाग, यानी एक एक केजी का अगर बात किया जाए तो एक केजी जो है वो चार भाग में तोड़े तो अढ़ाई अढ़ाई सौ ग्राम, उसी का अगर 750 ग्राम बोले तो 750 ग्राम जो होता है वो गोंठ किलो हो गया, है ना, गोंठ केजी हो गया। एक केजी को अगर हम बोले कि 1000 ग्राम होता है तो उसका 750 ग्राम जो होगा वो गोंठ होता है, कहलाता है। जैसे चार केजी में अगर एक तीन केजी बोले तो ये गोंठ हो गया, चार केजी में तीन केजी यानी चार भाग में तीन भाग जो होता है वो गोंठ कहलाता है। क्लियर हो गया, तीन पौआ बोल सकते हैं, जो भी बोल सकते हैं, ये सभी चीजें आपको याद रखना है। घर की चीजें किया करो थोड़ा बहुत तो इन चीजों को आप आसानी से समझ पाएंगे, घर का काम नहीं करेंगे तो ये सभी चीजें नहीं समझ में आएगा। सुकरा खेते गरु हेलल है, एकर में हेलल शब्द की लगे, तो यहाँ पे यह शब्द जो है वो क्या है, क्रियापद है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जे हार जोते ओकरा कहल जाए तो उसको हरवाहा बोला जाता है, है ना, जो हर जोतता है उसको हरवाहा बोला जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे, महतो कर स्त्रीलिंग रूप की हते, तो महतो के स्त्रीलिंग रूप की हते, महतवाइन हो जाएगा, है ना। इसमें वाइन वाइन प्रत्यय जोड़ा गया है, वाइन प्रत्यय जोड़ करके महतवाइन यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है ना, वाइन प्रत्यय, वाइन प्रत्यय, तो महतवाइन यहाँ पे स्त्रीलिंग हो जाएगा। सूखे क्रिया से बनल विशेषण लागे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा सुखल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। हरियर विशेषण से क्रिया बनल है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरियाली, हरियाली इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा।
गीदर जातवाचक संज्ञा कर भाववाचक संज्ञा की हते? तो गीदर जातवाचक संज्ञा है। गीदर, गीदर से यहाँ पे क्या पता चल रहा है? बच्चा। जैसे अगर बोले कि बच्चा, तो बच्चा क्या है? यहाँ से हमको एक जाति का पता चल रहा है कि वो सभी बच्चे जाति, बच्चा जाति है। जैसे बोलते हैं कि बूढ़ा जाति की, बूढ़ा जात सब की जाने के लिए सब, तो जैसे बोलते हैं कि गीदर, गीदर जात लगे छोड़ दे, गलती कर ले तो की जाने के लिए, तो गीदर जात यहाँ पे एक जातवाचक संज्ञा की बात किया जा रहा है। लेकिन अगर बोले कि यहाँ पे कि इसका भाववाचक संज्ञा क्या होगा, तो भाववाचक संज्ञा इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा गिदराली, इसका गिदराली हो जाएगा, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। गोंठ कौन संज्ञा लागे? तो गोंठ जो वो किस प्रकार की संज्ञा है? तो इसको समूहवाचक या तो इसको गोंठवाचक संज्ञा ही बोलते हैं, है ना। Khortha में इसको गोंठवाचक संज्ञा ही बोलते हैं। तो ये चीजें अभी आपको याद रखने, गोंठवाचक संज्ञा ही बोलते हैं इसको Khortha में। आगे बढ़ते हैं और आज का ये आखिरी सवाल है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। एकर में कौन सही मिलान ना है? बोनेक लोर, माइके लोर, ढरकन लोर और लोर। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही मेल नहीं है। ये आपको कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। इसका आंसर हम पहले बता चुके हैं, अगर आपने हमारे वीडियो को देखा होगा तो चीज़ों को आप आसानी से कर पाएंगे। और उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दे थोड़ा बहुत। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए और आप आसानी से वीडियो को देख पाएंगे। और अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए तो टेलीग्राम में ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको सारा पीडीएफ जो वो मिलता रहता है। कई सारे पीडीएफ आपको अवेलेबल करवा दिया जाता है वहाँ पे। तो अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे इन सारी चीज़ों को आपको कवर करवा दिया जाएगा। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए आप सभी को अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।